हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं weekly horoscope यानी साप्ताहिक राशिफल, और आज कवर करूंगा 12 से 18 सितंबर तक के सप्ताह को। 12 से 18 सितंबर 2022 आपके लिए कैसा रहेगा, दिन प्रतिदिन आपके लिए क्या Tarot की गाइडेंस है, यही आज का जो मेरा रीडिंग है रहेगा। और इसके लिए हर राशि के लिए Time Stamps को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है, ताकि अपनी राशि की रीडिंग को डायरेक्टली देखने के लिए, बीच के वीडियो को स्किप करने के लिए आप Time Stamp पर क्लिक करिए तो वीडियो फास्ट फॉरवर्ड होगा और आप अपने डायरेक्टली राशि पर पहुंच जाएंगे। जो लोग मुझसे आज पहली बार जुड़े हैं उन सभी का Astroguru चैनल पर स्वागत करूंगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आनी शुरू हो जाए। और मेरे रेगुलर व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आपको एक बार बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल Tarot रीडर भी हूं, तो आपकी स्क्रीन पर ये जो नंबर आ रहा है इसके ऊपर आप कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल रीडिंग सेशन चाहिए। ये व्हाट्सएप नंबर है तो इसके ऊपर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करिए। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने के लिए। तो चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और आपकी राशियों में मिलते हैं। हेलो मेष राशि, आप सभी का स्वागत है यानी Aries. चलिए देखते हैं आपके लिए कैसा रहेगा। 12 सितंबर का जो दिन है ये काफ़ी रोमांचकारी दिन रहेगा। सिचुएशन और सिचुएशन और लोग स्वभावगत तरीके से आपके पक्ष में मुड़ेंगे। लोग आपको एक तरह का जस्टिफिकेशन देने की कोशिश करेंगे। आपकी लाइफ में कई सारी चीज़ें ऑटो बैलेंसिंग में भी जाएंगी। कुछ मामलों में ऑटो बैलेंसिंगनेस को चलने देना है और कुछ मामलों में जहां रिक्वायरमेंट है और आपको लगता है कि बिना इंटरफियर किए काम नहीं होगा, वहां इंटरफियर भी करना है, लेकिन अपने ग्रेस को बनाए रखिए, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट इमेज जो कुछ भी आपकी है उसे बरकरार रखिए। चीज़ें और दिन सब कुछ आपके फेवर में दिखता है, किसी तरह की कोई समस्या नहीं दिखती है। बस एक काम मत करिएगा और वो है बिना वजह लोगों को जज करना और जज करके किसी और को इन्फॉर्मेशन देना, ये नहीं करिएगा, ठीक है। बाकी रिलेशन के लिए, एजुकेशन के लिए दिन बहुत अच्छा है। सोशल इमेज बिल्डिंग पर थोड़ा ध्यान देंगे तो इमेज और अच्छी बनती चली जाएगी। 13 सितंबर का जो दिन आपके लिए है ये कुछ समस्याओं को आपके सामने ले आएगा। जब कुछ ऐसा हो जाए, जब आपका एक तरह से जैसे कहते हैं ना कि व्यवधान आ गया, तो उस तरह का व्यवधान जैसा मालूम हो और उस समय आपको ध्यान ये देना है कि जो सबसे ज़्यादा बड़ी समस्या है उसे टैकल करिए और उसे ही क्लोज करने की कोशिश करिए। बाकी छोटी मोटी चीज़ों को साइड कर दीजिए, तो वो एक तो समस्या से आप निकल जाएंगे, बाकी छोटी मोटी चीज़ें सराउंडिंग में अपने आप क्लोज होती चली जाएंगी। दूसरे, आपके स्वास्थ्य में काफ़ी ज़्यादा सुधार होने की संभावना है। अगर पिछले कुछ समय से आपको स्वास्थ्य लाभ नहीं हो रहा था या आपकी हेल्थ में कोई इशू था तो परिवार के बुजुर्ग सदस्यों के स्वास्थ्य में भी काफ़ी काफ़ी लाभ होगा। एक और बात का ध्यान रखिएगा कि फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए किसी भी बड़े डिसीजन को इस दिन नहीं लेंगे। रिलेशन के मामले में ये दिन अच्छा नहीं है, एजुकेशन के मामले में दिन सपोर्टिव है, लेकिन सोशल इमेज के मामले में फिर अच्छा नहीं है।
चौदह सितंबर का दिन उत्तरोत्तर बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए Aries, और इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में आपको सफलता मिले इसकी संभावना ज़्यादा रहेगी। इस दिन आपके द्वारा लिए गए डिसीजंस मोस्टली सही होंगे और आपके सम्मान में वृद्धि होगी। नए काम को शुरू कर सकते हैं। अपने आप को किसी ऐसे काम में इन्वॉल्व करना चाहते थे जिसमें एक तरह से आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे या किसी के साथ किसी प्रोजेक्ट में जुड़ना चाहते थे, तो उन चीज़ों के लिए ये दिन बढ़िया है और आपके लिए चीज़ें फेवर में आ रही हैं। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, इन तीनों मामलों पर चौदह तारीख बहुत बढ़िया बना हुआ है। पंद्रह सितंबर का जो दिन है ये ट्रायंगुलर सिचुएशन में चीज़ें आपके खिलाफ लेकर जाता है। जब लोग आपको गलत समझें और आपके बारे में मिस इंटरप्रेट कर दें, ऐसी परिस्थिति में आपको थोड़ा ध्यान रखना है, धीरे चलना है, जल्दबाजी में कुछ भी नहीं करना है और प्रेम संबंधों के मामले में बिल्कुल भी जस्टिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। आपको प्यार है तो है, उस प्यार को जताना, देखिए प्यार को जताना तो एक अलग चीज़ है, लेकिन उस प्यार को साबित करने की कोशिश मत करिए, क्योंकि साबित जितना करने की कोशिश आप पंद्रह तारीख को करेंगे उतना ही आपके प्यार पर दूसरे का शक गहरा होता जाएगा। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। बाकी अपने बिजनेस पार्टनर्स की बातों को सुने और उनको अगर कोई कॉम्प्लेक्स सिचुएशन आपके सामने क्रिएट हो जाती है तो एक दिन के बाद जवाब दें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। किसी भी तरह का बड़ा लेन देन ना करें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बाकी दिन ठीक है, कोई ज़्यादा समस्या नहीं है, लेकिन लव रिलेशन में चीज़ें अच्छी नहीं हैं। एजुकेशनल मामलों में अप्रॉक्सीमेटली 60-65% ये दिन सपोर्ट करता है और सोशल इमेज के मामले में दिन सपोर्टिव नहीं है। 16 सितंबर का दिन 50% आपके फेवर में रहेगा, लेकिन वो जो बाकी का 50% है जो निगेटिव आ रहा है, उस निगेटिव को पॉजिटिव करने की अपॉर्चुनिटीज़ आपको दिन भर में मल्टीपल टाइम मिलेगी और आप अगर उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लेते हैं, निराशा से खुद को निकालना चाहते हैं तो बढ़िया तरीके से बाकायदा निकाल पाएंगे। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आप अपने मन के भाव या मन की फीलिंग्स को दूसरों के साथ कम से कम शेयर करें। किसी नए प्रोजेक्ट में 16 तारीख को ना इन्वॉल्व हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और इस दिन ज़रूरत से ज़्यादा प्लीजेंट होने की कोशिश नहीं करना है। बाकी शेयरिंग केयरिंग वाला दिन बना रहेगा, लोगों का आपके ऊपर विश्वास बना रहेगा और ये दिन बुरा नहीं है। रिलेशन के मामले में दिन काफ़ी अच्छा है। एजुकेशनल मामलों में दिन 60% आपके फेवर में है। सोशल इमेज के मामले में आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। 17 सितंबर का दिन चीज़ों को फिर से बैलेंस करना शुरू करेगा, लेकिन इस बार आपके फेवर में और बेहतर तरीके से आपके उज्जवल भविष्य के लिए चीज़ें बेहतर होती चली जाएंगी। ये जो 17 सितंबर का दिन है ये आपके सम्मान में, आपके नेम फेम में थोड़ी इम्प्रूवमेंट लेकर के आएगा, जिस वजह से आपको काफ़ी अच्छा भी फील होगा। आप अगर कोई टारगेटेड चीज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए दिन अच्छा है। नए काम को शुरू करने के लिए दिन अच्छा है। कहीं जाने आने या किसी प्रोजेक्ट पर काम शुरू करने या किसी प्रो, नए प्रोजेक्ट को हाथ में लेने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर यह दिन बढ़िया बना हुआ है। 18 तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जब आपको दूसरों की बजाय अपने ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है।
और अगर आप अपने ऊपर पूरी तरह फोकस कर लेते हैं तो अपनी कई सारी समस्याओं को इस दिन निपटा लेंगे। लेकिन अगर आपने दूसरों की मदद करने की टेंडेंसी को जारी रखा तो भले दूसरों का काम हो जाए, लेकिन आप अपने आप में फंसे हुए फील करेंगे। तो यहाँ आपको थोड़ा स्वार्थी होने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं आपकी एंजाइटी फीलिंग की जो इस दिन आ सकती है, उससे आप सिर्फ एक पॉजिटिव सोच से निकल सकते हैं। सिंग, सिंगल पॉजिटिव सोच लेकर आइए अपने दिमाग में और उस पॉजिटिव सोच के साथ कैरी हो जाइए और आप उससे बाहर हो जाएंगे। अच्छा, कोई समस्या भी इस दिन आ सकती है, लेकिन वो इतनी बड़ी नहीं होगी कि आप सुलझा ना पाएँ। और एक तरह से वो पीछे यानी पास्ट में कुछ दो चार समस्याओं की सिमिलैरिटीज़ को लिए हुए होगा, तो उस तरह की सिचुएशन आपने पहले टैकल कर रखी है, दोबारा टैकल करके निकल जाएंगे। ये दिन आपके लिए सोशल इमेज के मामले और रिलेशन में अच्छा नहीं है, जबकि एजुकेशनल मामलों में 80% तक आपको सपोर्ट कर रहा है। तो मेष राशि, ये था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो वृश्चिक राशि यानी टॉरस, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। टॉरस, आपके लिए 12 सितंबर का जो दिन है ये आर्थिक मामलों में छोटी मोटी समस्याओं को क्रिएट करके पैनिक बना सकता है। और इस पैनिकनेस में अगर आपने अपने आप को थाम नहीं लिया तो ये पैनिकनेस आपको और ज़्यादा पैनिक करके परेशानी में डाल देगी। इस पूरे सिचुएशन में आपको पहला काम तो ये करना है, अगले दिन का देख लूँ, हाँ बिल्कुल, आपको पहला काम तो ये करना है कि बड़े महत्वपूर्ण और पैनिकफुल डिसीजंस, फिर से बड़े important decisions plus panicful decisions को एक दिन के बाद लेने के लिए पोस्टपोन कर देना है। जैसे मान लीजिए धन का कहीं मामला फंसा और आपको लगता है कि अरे यार अब तो उधार लेना पड़ेगा किसी से, हम किसी से जाएं इतना पैसा मांग लें, इतना रुपया मांग लें, तो एक दिन निकाल दीजिए, ठीक है। जो भी सिचुएशन है उसमें एक दिन को गैप कर दीजिए। एक दिन का गैप करना आपके लिए उस सिचुएशन से स्वतः निकलने में हेल्प कर देगा। दूसरे, ये दिन ऐसा होगा जब आपको अपने कार्यों पर ध्यान देना चाहिए, मतलब आपको अपने कर्म पे ध्यान देना चाहिए। जितना कर्म आप करेंगे उतने का ही रिजल्ट मिलेगा, उससे एक परसेंट ज़्यादा का नहीं। यानी किस्मत या सिचुएशनली चीज़ें आपके फेवर में नहीं है, लेकिन कर्म आपके फेवर में बना हुआ है। रिलेशन के मामले में ये दिन आपको खुशी नहीं देगा, समस्या कोई नहीं है लेकिन खुशी नहीं देगा। एजुकेशनल मामलों में डिस्ट्रैक्शन बना रहेगा और सोशल इमेज के मामलों में सावधान रहने की ज़रूरत है। तेरह तारीख आपके लिए एक ऐसा दिन है जब आपका पहली चीज़ तो कोई काम पूरा हो जाए, कोई प्रोजेक्ट आपका कंप्लीट हो जाए। इस दिन आपके द्वारा सोची गई कई योजनाएं सफलता की राह पर आगे भी बढ़ सकती हैं, लेकिन साथ ही साथ आप थोड़ा सा ओवरबर्डननेस फील कर सकते हैं और अगर काम के बोझ के नीचे दबे हैं तो उससे खुद को बाहर निकालना है और अगर दूसरों को डेलीगेट कर सकते हैं काम तो वो कर दीजिए।
अगली चीज़, ज़रूरत से ज़्यादा आगे बढ़कर सहृदयी हो करके हर चीज़ को अपने हाथ में लेने की ज़रूरत नहीं है। कुछ चीज़ों को दूसरों के थ्रू भी होने दीजिए। कुछ मामलों में मूक दर्शक बने रहें और इग्नोर करते रहें। यहाँ आपको अपने आप को थोड़ा सा प्रायोरिटी पर रखना है और अगर आप अपने आप को ग्रेसफुली आगे रखते हैं तो सफलता आपको इस दिन ज़रूर मिलेगी। लेकिन किसी नए प्लान या प्रोजेक्ट का आइडिया भी दिमाग में आ सकता है तो उस पर भी आप काम कर सकते हैं। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर यह दिन बढ़िया बना हुआ है। चौदह तारीख आपके लिए संघर्षों से सफलता दिलाता है, लेकिन आपको पहली प्रायोरिटी ये लेनी है कि संघर्ष की स्थिति उत्पन्न ना होने पावे। ठीक, ये पहली प्रायोरिटी लीजिए। बहस या आर्गुमेंट्स का भी मामला बन सकता है तो उसमें भी आपको अपने आप में ये प्रायोरिटी लेनी है कि आप किसी आर्गुमेंट में नहीं उलझेंगे। लेकिन अगर कुछ आर्गुमेंट्स हो जाते हैं तो सबसे पहले तो उससे बाहर निकलने की कोशिश करिए। दूसरे, जो समस्याएं आपके सामने आएंगी उन समस्याओं से पार पाना आसान होगा सबसे कमज़ोर मार्ग से। मतलब जैसे सब कहते हैं ना कि भाई ये वाला आइडिया तो बहुत हल्का है, उसी हल्के आइडिया से आप सिचुएशन से बाहर आ जाएंगे। इस दिन लेन देन के मामलों में, इमोशनल लेन देन के मामलों में, लेन देन मतलब पैसा और इमोशनल लेन देन के मामलों में, अपनी फीलिंग को पूरी तरह से शेयर करने के मामलों में सावधान रहना है, क्योंकि इन सारी चीज़ों को मिस इंटरप्रेट किया जा सकता है। रिलेशन के लिए ये दिन बिल्कुल अच्छा नहीं है। एजुकेशनल मामलों में 50% डिस्ट्रैक्शन बना रहेगा और सोशल इमेज के मामलों में बहुत सावधान रहना है, आपकी इमेज खराब हो सकती है। पंद्रह तारीख वापस से चीज़ों को ठीक करेगा। आपकी इमेज के लिए ये दिन बहुत अच्छा है। एजुकेशनल मामलों के लिए भी पूरा फोकस बना देगा और लव रिलेशन के लिए दिन बहुत बढ़िया है। साथ ही साथ ये दिन आपको अगर टारगेट करके काम करते हैं किसी चीज़ को अचीव करने की तो उसमें पूरी हेल्प करेगा, लेकिन इस बात का ध्यान रखना होगा कि दिमाग अपना लगाना है, दूसरे के आइडिया से चलेंगे तो फेल हो जाएंगे। तो दूसरे लोग अगर इन्फ्लुएंस करते हैं तो बातें सुन लीजिए, उनके इन्फ्लुएंशियल टॉकनेस में, उनकी इन्फ्लुएंशियल बातों में से कुछ पॉइंट्स अपने काम के लिए निकालने हैं तो निकाल लीजिए, लेकिन सारा आइडिया होलसोल आपका होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं सोलह तारीख की। सोलह सितंबर का जो दिन है ये धन के मामले में आपको एक कदम आगे ले जाएगा और इस दिन आपके द्वारा बनाई गई योजना का भविष्य में आपको अच्छा खासा लाभ होगा, लेकिन सेल्फिशनेस के साथ में, मतलब दूसरों के मामले में टांग नहीं अड़ानी है। और वे मामले जहां आपको पता है कि दूसरे ने गलती करी है लेकिन जब वो आपसे हेल्प नहीं मांग रहे तो चुपचाप बैठे रहिए। साथ ही साथ इमेज के मामले में ये दिन बहुत बढ़िया है। बिजनेस में ग्रोथ दिखती है, जॉब में आपकी इमेज पहले से थोड़ी इंप्रूव हो और घर में भी आपके सम्मान में वृद्धि होगी। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में सोलह तारीख बढ़िया बना है। सत्रह सितंबर का दिन फॉर्चुनेटली चीज़ों को आपके फेवर में ला रहा है, इसलिए एक योजना बना करके काम करेंगे तो सफलता जल्दी मिलेगी। बिना योजना के काम करेंगे तो डाउटफुल है कि आपको सफलता मिले या ना मिले। इस दिन की योजना दूसरों से शेयर नहीं करनी है और अगर कुछ ऐसी चीज़ों को मैनेज करना है जो आपकी पहुंच या सोच से थोड़ा भारी हैं या बड़ी हैं और उसके बारे में आप एक योजना बना सकते हैं तो योजना बनाइए, वो वाला काम हो जाएगा।
इस दिन आप एक तरीके से समझें तो अपने कर्म के ऊपर या जैसे कहते हैं ना कि अपने दम पर काम को करना, इस मेंटेलिटी में रहिए। सराउंडिंग चीज़ें आपके फेवर में आ जाएंगी वो अलग बात है। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, इन तीनों मामलों पे ये दिन बहुत सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं 18 तारीख की। 18 सितंबर का जो दिन है ये आपको एक तरह के इग्नोर्ड बिहेवियर वाले पर्सन में तब्दील कर देगा, कन्वर्ट कर देगा। इस दिन आप उन चीज़ों को मोस्टली इग्नोर करेंगे जिन्हें ऑब्जर्व करना चाहिए और उन चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे जिसको इग्नोर करना चाहिए। इस पूरे मामले में अगर आप किसी सिचुएशन को इग्नोर कर रहे हैं, किसी पर्सन को इग्नोर कर रहे हैं, तो एक बार अपने आप से पूछिए कि क्या सचमुच ये पर्सन इग्नोर करने लायक है। साथ ही साथ अपनी ईगो और अपनी रूडनेस को मैनेज करिए, दूसरे को ये पता ना चलने दीजिए और खामखा दूसरों को पनिश करने के बारे में ना सोचिए। अगर आप दूसरों के बारे में सोचने की बजाय 18 तारीख को अपने ऊपर सोचते हैं और खुद चीज़ों को कैसे मैनेज करें, दूसरे को मैनिपुलेट करने के बजाय खुद को कैसे मैनिपुलेट करके अपना काम करें, अपना काम कर लें, कंप्लीट कर लें, इस पर दिमाग लगाते हैं तो ये सारी चीज़ों की पॉसिबिलिटी है। और चूंकि माइंडसेट आपका थोड़ा सा ऐसा रहेगा तो रिलेशन के मामले में ये दिन सपोर्ट नहीं कर रहा है क्योंकि आप काफ़ी इगोइस्ट हो सकते हैं। एजुकेशनल मामलों में अगर आप अहंकार में नहीं आते हैं तो दिन बढ़िया है, वरना आप अपने अहंकार की वजह से दिन को ख़राब कर लेंगे। और सोशल इमेज के मामले में आप समझ ही गए होंगे, अगर आपने ध्यान दिया तो चीज़ें आपके फेवर में रहेंगी। तो वृश्चिक राशि, यह था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो मिथुन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। मिथुन राशि आपके लिए 12 सितंबर का दिन बहुत बढ़िया रहेगा। घरेलू मामले, व्यापारिक मामले, जॉब से जुड़े मामले, सोशल इमेज से जुड़े मामले, रिलेशन के मामले, एजुकेशन के मामले, हर क्षेत्र में ये दिन आपको पूरा सपोर्ट कर रहा है। आपको बस एक ध्यान रखना है और वो है अहंकार में नहीं आना, थोड़ा प्लीजेंट बने रहें। बाकी ये दिन बहुत अच्छा है। आप किसी नए काम को शुरू करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, सब कुछ अच्छा है। 13 सितंबर का जो दिन है ये आपको एक ऐसी सिचुएशन में डाल सकता है जहां आप डिसाइड करने वाले मामले में जाकर के थोड़ा सा अटक जाएं। तो डिसीजन लीजिए बिना पक्षपात के, अनबायसनेस के साथ। डिसीजन लीजिए मोरल्स के साथ, डिसीजन लीजिए अपनी नैतिकता को ध्यान में रखकर या सामाजिक नैतिकता को ध्यान में रखकर। सेल्फिश नहीं होना है आपको 13 तारीख को। सेल्फलेस रहेंगे तो चीज़ें आपके लिए बहुत बढ़िया तरीके से आपके फेवर में मुड़ती चली जाएंगी। दूसरे, कुछ ऐसे काम जो आपको अपनी कार्य सीमा से या अपनी जो एक हम क्राइटेरिया बना लेते हैं, जैसे कहते हैं ना कि जितनी चादर उतना पैर, तो अपनी चादर से बाहर का कोई काम करना पड़े, इस चीज़ की संभावना भी बन रही है। तो इस पर भी आपको आगे बढ़ना चाहिए, अपने आप को किसी शेल में बंद करके नहीं रखना है।
लेकिन इस बात का जरूर ध्यान रखें कि बड़बोलेपन में आकर के कोई काम आपको नहीं करना और वाहवाही में आकर कोई काम नहीं करना है। रिलेशन के मामले में यह दिन 70% आपको सपोर्ट करता है। एजुकेशनल मामलों में 100% और सोशल इमेज के मामले में भी 100% का सपोर्ट मिल रहा है। 14 तारीख आपके लिए ऐसा दिन होगा जब आपकी सोशल इमेज, एम्पावरमेंट और एक्सेप्टेंस सब बढ़ेगी। आप अपने आप में काफ़ी ग्रेस और ग्रेसियसनेस महसूस करेंगे। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी दूरगामी परिणाम लेकर के आ सकते हैं। व्यापारिक मामलों में या जॉब से जुड़े मामलों में या अपने प्रोफेशन से जुड़े मामलों में आपके लिए चीज़ें बहुत फायदेमंद होंगी जब आप सही निर्णय ले लेंगे, और सही निर्णय वही होगा जो आपके द्वारा लिया जाए, ना कि किसी के इन्फ्लुएंस में आकर के। इस दिन आप अपने परिवार के प्रति काफ़ी पॉजिटिव रहेंगे, अपने कार्य को लेकर के कर्मठ रहेंगे और चीज़ें, सिचुएशन को अपने फेवर में कैसे लाना है ये जानते रहेंगे। लोगों को पनिश कैसे करना है जानते रहेंगे, करने की ज़रूरत नहीं है। रिलेशन के मामले में ये दिन आपको सपोर्ट बहुत अच्छा कर रहा है, लेकिन अपने पार्टनर के साथ में थोड़ा ईजी रहने का प्रयास करें। बाकी एजुकेशन के मामले और सोशल इमेज के मामले में दिन बढ़िया है। 15 तारीख आपको कुछ नया सीखने के लिए प्रेरित कर सकता है, कुछ ऐसा जो अभी तक आपने या तो पेंडिंग कर रखा था या इग्नोर कर रखा था। दूसरे, किसी की मदद लेना चाहते हैं तो उसमें भी ये दिन पूरा सपोर्ट कर सकता है। साथ ही साथ इस दिन आपके द्वारा लिया गया अपने बारे में जो डिसीजन होगा वो बहुत फ़ायदेमंद और आपके फेवर में होगा। तो अगर आप अपने जीवन में कुछ करना चाहते हैं, कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, तो उन सारी चीज़ों के लिए ये दिन सपोर्ट करता है। और अगर अपने जीवन के अलावा बाहर भौतिक जगत में कुछ करना चाहते हैं तो उसमें भी ये दिन सपोर्ट करता है, किसी तरह की समस्या नहीं दिखती। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, इन तीनों मामलों पर यह दिन बहुत सपोर्टिव बना है। 16 तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जब एक सुखद यात्रा पर जाना हो सकता है, किसी मित्र या रिश्तेदार से मिलना हो सकता है, आपका जाना या उसका आना हो सकता है। प्रेम संबंधों में एक नई ऊंचाई भी इस दिन प्राप्त हो सकती है अगर आप सेल्फलेस लव में इन्वॉल्व हैं तो। सेल्फलेस लव, ठीक है, किसी प्रयोजन के हेतु किया गया प्यार नहीं, किसी प्रयोजन के बगैर किया गया प्यार, चाहे वो शादीशुदा जीवन में हो चाहे अनमैरिड लाइफ में हो, इसमें आप एक नए लेवल पर आगे बढ़ सकते हैं। इस दिन आप थोड़ा सा माइंड से सेल्फिशनेस वाली सिचुएशन या समझें तो एक माइंडसेट में रहेंगे, लेकिन उसके बावजूद सेल्फिशनेस को यूज़ नहीं कर पाएंगे और किसी को नुकसान भी नहीं पहुंचा पाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। किसी योजना पर अगर कुछ प्लानिंग करनी है, जैसे कभी-कभी कोई योजना बनानी होती है, तो उसके लिए ये दिन बहुत अच्छा है। आप अपनी पुरानी योजना में एनालाइज करके चीज़ों को सुधार में लाना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत, दिन बहुत बढ़िया है, उसके लिए भी बहुत बढ़िया है। और साथ ही साथ आप जो भी कर रहे हैं उसमें और ज़्यादा तेज़ी लाना चाहते हैं, गहराई लाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये दिन बहुत सपोर्ट कर रहा है। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, पहले तो रिलेशन और एजुकेशन में ये दिन सपोर्टिव है, सोशल इमेज में ये 50% सपोर्ट करता है।
सत्रह तारीख आपको कहता है मिथुन राशि कि आप दूसरों पर कम से कम भरोसा करें, क्योंकि लोग आपको बिट्रे कर सकते हैं, धोखा दे सकते हैं। ये जो धोखा दिया जाएगा ये सामने से दिया जाएगा, आपको पता होगा ये पर्सन मुझे धोखा दे रहे हैं, लेकिन आप उस पूरे मामले में अपने आप को बचाएं, ये ज़्यादा अच्छा है। दूसरे, खुद को और अपने माइंडसेट को पैनिक होने से भी बचाना है। तीसरे, बड़े लेन देन, पैसों से जुड़े मामले, व्यापारिक मामले, लीगल मामले, इन सारे मामलों में अगर एक दिन का पॉज ले लेते हैं और इस दिन दूर रहते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। वे लोग जो आपको पहले भी धोखा दे चुके हैं उन पर दोबारा अब विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। रिलेशन के मामले में दिन सपोर्टिव नहीं है, एजुकेशनल मामलों में सपोर्टिव है, लेकिन सोशल इमेज के मामलों में फिर से ये सत्रह तारीख सपोर्टिव नहीं है। अट्ठारह तारीख आपके लिए एक ऐसा दिन है जब पहली चीज़ तो समझें, आर्थिक स्थिति और दशा में आपकी सुधार आने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ये प्रक्रिया जो इस दिन शुरू हो रही है, भले यह राशिफल है लेकिन इस दिन शुरू हो रही है, तो मिथुन राशि आपके अगले एक साल आपके जीवन के बड़े सुनहरे साल हो सकते हैं और चीज़ें आपके फेवर में बड़ी बढ़िया तरीके से घूम सकती हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। साथ ही साथ आपके प्रोफेशन में आपकी इमेज पहले से ज़्यादा इम्प्रूव हो, इस बात की भी संभावना बनती है, और आप अपनी योजना या कार्य क्षमता को और बेहतर कर सकें, इसकी भी पॉसिबिलिटीज़ बन रही है। इस दिन आपके द्वारा लिए गए फैसले काफ़ी बढ़िया होंगे। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज के मामलों में 18 तारीख बढ़िया है। तो मिथुन राशि, यह था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कर्क राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। कर्क राशि आपके लिए 12 सितंबर का जो दिन है ये बढ़िया रहेगा, क्योंकि इस दिन आप में नेतृत्व की क्षमता का विकास होगा। आप अपने अंदर और कैपेबिलिटी महसूस कर सकते हैं और आप अपने आप को और इम्प्रूवमेंट में ला सकते हैं, आप अपना एक नया वर्जन ला सकते हैं। साथ ही साथ लोगों को एक तरह से इन्फ्लुएंस कर पाएंगे। ये करना नहीं है, आपका जो काम है वो लोगों को इन्फ्लुएंस करेगा और लोग आपको फॉलो करेंगे। इस दिन अगर आप किसी स्पेसिफिक चीज़ को हासिल करना चाहते हैं, कोई टारगेट बनाते हैं, तो उसमें सफलता मिलनी पूरी तरह से स्वाभाविक है। रिलेशन और सोशल इमेज के मामले में दिन सपोर्टिव बना है, लेकिन एजुकेशनल मामलों में 60% सपोर्ट आ रहा है। तेरह तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जब लोग आपको धोखा दें, आपकी पीठ पीछे आपको धोखा दे दिया जाए, लेकिन आपको पता होगा कि धोखा देने वाले कौन हैं। ऐसे मामले में थोड़ा होशियार रहना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और अपने आप को ज़्यादा परेशान नहीं करना है। जैसे मान लीजिए आपका कोई काम नहीं हो रहा तेरह तारीख को, तो रुक जाइए, छोड़ दीजिए, थोड़ा सा डिले चले जाने दीजिए, क्योंकि ये चीज़ जितना सुधारने की कोशिश करेंगे पैनिकनेस को उतना बढ़ाएगा। तो इस मामले में थोड़ा सावधान रहें तो बहुत अच्छा है।
इस दिन आप अपने किसी बड़े प्रोजेक्ट पर पहला काम तो देखिए, अगर कोई काम चल रहा है तो उसको चलने दीजिए एज इट इज़, लेकिन कुछ नया शुरू करना है तो उसमें रुक जाइए। लीगल मामलों में भी, पैसों के लेन देन के मामलों में भी एक दिन टाल देंगे कोशिश करके तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, तीनों मामलों पे दिन सपोर्ट नहीं कर रहा। चौदह तारीख वापस से चीज़ों को थोड़ा ठीक करेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। इस दिन आपका डिस्ट्रैक्शन मोड बहुत ऑन हो सकता है, जिसकी वजह से एजुकेशनल मामलों में ये दिन सपोर्टिव नहीं दिखता। इस दिन आप अपने लक्ष्यों को एक से ज़्यादा बार इधर उधर कर सकते हैं, मतलब आपका मन काफ़ी डिस्ट्रैक्ट रहेगा कि ये कर लूँ, वो कर लूँ, अच्छा वो कर लूँ, नहीं नहीं ये पहले वाला ही ठीक था, अच्छा नहीं बाद वाला ठीक था। ये सारी चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा परेशान कर देंगी। तो सिंपली करना क्या है वो समझिए। करना ये है आपको चौदह तारीख को कि जो छोटे-छोटे एक प्लान बना रखे थे कि भाई मुझे फला करना है, फला करना है, फला चीज़ करना है, एक डेली रूटीन होता है सबका, उसे फॉलो कर लीजिए। और अगर कोई टारगेट नया बनाना है तो बड़ा बनाइएगा, छोटा नहीं बनाना है। लेकिन टारगेट को बनाने से पहले सारी संभावनाओं को तय कर लें कि क्या मेरी कैपेबिलिटी है, टारगेट को कितने टाइम में अचीव करना है और क्या मैं कर पाऊँगा या नहीं। सारी चीज़ों को एक तरह से सोचें। इस दिन अपने दिमाग में आने वाले हर आइडिया को दूसरों से शेयर नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिए। रिलेशन के मामले में यह दिन बढ़िया बना हुआ है। पंद्रह तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जो आपको कहता है कि बस आप अपने काम से काम रखें और दूसरों की ज़्यादा परवाह ना करें। दूसरे आपके काम की तारीफ़ कर सकते हैं या कमियां निकाल सकते हैं, तो वो जो भी करते हैं उनको करने दीजिए, आप अपना काम करिए। बिना किसी आ, एक तरह के इन्फ्लुएंशन के, पॉजिटिव या निगेटिव, बिना इन्फ्लुएंशन के अगर आप अपने काम में बने रहते हैं तो पहली चीज़ तो आपके काम में कंप्लीशन आ जाएगी, चीज़ें कंप्लीट होने लगेंगी। दूसरे, इस बात की संभावना भी बनती है और दिखती है कि लोग आपको सपोर्ट करें, और अगर लोग सपोर्ट करते हैं या ऑफ़र करते हैं कि वे आपकी मदद करेंगे और आ, स्पेस है मदद लेने का, तो मदद ले लीजिएगा, ठीक है। जैसे आप एक दीवार पेंट कर रहे हैं, कोई आ गया बोले मैं भी कर दूं, बोलो हाँ जी, उठाओ कुछ डब्बा, शुरू हो जाओ। <laughs> शुरू हो जाओ भाई, दूसरी साइड से करो हेल्प, ब्रश रखा हुआ है, उठाओ और तुम भी शुरू हो जाओ। क्यों? क्योंकि स्पेस है ना, दीवार अभी आज इधर आप कर रहे हो, उधर से वो करेगा, जल्दी काम हो जाएगा। लेकिन आप कर रहे हैं और दूसरे ने मदद की पेशकश नहीं करी, आपके काम में नुस्ख निकाल रहे हैं या तारीफ कर रहे हैं, तो चुपचाप इग्नोर करके अपना काम करते रहिए। किसी नए काम को शुरू करने के लिए भी दिन सपोर्ट कर रहा है। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, तीनों मामलों में दिन बढ़िया बना है। सोलह तारीख ये उतना अच्छा दिन नहीं है, और उसका रीज़न ये है कि ज़्यादातर तो ऐसा होगा कि आप एक ऐसी सिचुएशन में फंसेंगे जिस सिचुएशन के क्रिएटर भी आप ही हैं। अपने ही बिछाए जाल में फंस जाना, ऐसी सिचुएशन इस दिन आपके सामने आ सकती है। और इसलिए आपको अगर कोई प्रॉब्लम आती है सोलह तारीख को, तो पहला आपको ये सोचना है कि ये सारी प्रॉब्लम मेरी खुद की क्रिएट की हुई तो नहीं है, मेरी रचना तो नहीं है। अगर मेरी रचना है तो मैं खुद ही कर लूँ।
और जैसे ही आपको पता चलेगा कि बिकॉज ऑफ यू या आपके थ्रू हुआ है, तो चीज़ों को कैसे ठीक करना है ये भी आपको समझ में आएगा और बिना डरे हुए काम शुरू कर दीजिए। अगली चीज़, अपने आप को कुछ और समझने की गलती ना करें। कभी-कभी हम जो नहीं होते हैं ना वो फील करने लगते हैं, तो वो वाली गलती नहीं करनी है। और अपने बारे में बढ़ा चढ़ाकर कुछ भी नहीं कहना, इस बात का ध्यान रखिए। रिलेशन के मामले में दिन सपोर्ट नहीं कर रहा, एजुकेशनल मामलों में 60% सपोर्ट है और सोशल इमेज के मामले में मामला डामाडोल है। 17 तारीख आपके लिए कर्क राशि ऐसा दिन होगा जब आपकी सोशल इमेज पहले से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होगी। लोग आपके सम्मान को करेंगे, आपके बारे में अच्छी बातें हो सकती हैं और आपकी आपके मुंह पर तारीफ़ें हो सकती हैं। न्यूट्रल बने रहना है, ज़्यादा इधर उधर नहीं करना, क्योंकि ये एक दिन का मामला है। कभी-कभी लोग बड़ा सपोर्ट में आ जाते हैं अनायास ही, तो ये वैसा मामला है। लेकिन इस बात को ध्यान रखें कि आप अपने क्रियाकलापों से, आप अपने कर्मों से, आप अपने कार्यों से अपनी इमेज को कंटिन्यूअस में बनाना शुरू कर दें, रेगुलराइजेशन में उसको डालेंगे और ये हो जाएगा। योजना बनाने के लिए दिन बहुत अच्छा है, निर्णय लेने के लिए दिन बहुत अच्छा है। परिवार से जुड़े मामले, व्यापारिक मामले, जॉब से जुड़े मामलों में ये दिन आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है। इस दिन रिलेशन में चीज़ें बहुत अच्छी, एजुकेशनल मामले में 100% का सपोर्ट और सोशल इमेज मैंने बता ही दिया है। 18 तारीख आपके लिए ऐसा है जब आपको अपने पैसों का विशेष ध्यान रखना होगा कि अनायास ना खर्च हो जाए। किसी ऐसे व्यक्ति को जो ज़रूरतमंद दिखने का ढोंग कर रहे हैं उनको ना दे दिया जाए, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप किसकी मदद कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, ये आपको क्लियर कट पता होना चाहिए। अनायास या सुनी सुनाई बातों पर किसी की मदद नहीं करनी। अगली चीज़ है कि इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय हालांकि उतना इम्पैक्टफुल तो नहीं होंगे, लेकिन चीज़ों को एक दिशा देने का काम जरूर करेंगे, तो थोड़ा संभल कर काम करिएगा। लोग आपको प्रभावित करने की बहुत कोशिशें कर सकते हैं और जब लोग कोशिशें करें तो यही वो समय है जब आपको थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है, और आप अगर सावधान रहेंगे तो आपके लिए चीज़ें मैनेजेबल होंगी। अब आखिरी चीज़ कि इस दिन पैसों के लेन देन से जुड़े मामलों में कोशिश करिए कि आपको खुद किसी से उधार ना लेना पड़े। रिलेशन और एजुकेशन के मामलों में ये दिन अच्छा है, लेकिन सोशल इमेज के मामले में 60% से ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर रहा। तो कर्क राशि, ये था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का। यह राशिफल आपको कैसा लगा, अपने अनुभव, अपने एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.
हेलो सिंह राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। सिंह राशि आपके लिए 12 सितंबर का जो दिन है थोड़ा परिवर्तनों को लेकर आ रहा है जो आपको शायद पसंद ना आए, लेकिन इन परिवर्तनों को होते जाने देना है, इसको रोकना नहीं है। कुछ आपके बिहेवियर में चेंजेस आ सकते हैं, लोगों के बिहेवियर में आपके प्रति चेंजेस आ सकते हैं, आपके नज़रिए में भी बदलाव आ सकता है। अगर कुछ ऐसा होता है जो आपको नहीं पसंद या कुछ आपके मन मुताबिक नहीं हो रहा और आप उसमें अगर इंटरफियर ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन एक ऐसी सिचुएशन जहां पर आपको, जैसे आप अपना कोई काम कर रहे हैं, अब उसमें कोई चीज़ आपके मुताबिक नहीं हो रही तो उसको तो मोड़ना ही है ना अपने मुताबिक लाने के लिए, ठीक है। जैसे आप ऑफिस में कोई रिपोर्ट बना रहे हैं, रिपोर्ट सही नहीं चल रही तो फिर डेटा को ठीक करना है, ये नहीं कि बस ऐसे चलने दीजिए। तो जो सिचुएशनल चीज़ें आपके खिलाफ चल रही हैं उनको रोकने या मोड़ने की कोशिश नहीं करनी, वो सब आपके फेवर में है, भविष्य में आपको समझ में आ जाएगा। अच्छा, इस दिन किसी को प्रॉमिस नहीं करना है, कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, लेन देन और खर्चों का बहुत ध्यान रखना है। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, इन तीनों मामलों पर यह दिन सपोर्टिव नहीं है। तेरह तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने परिवार को देना चाहिए, क्योंकि जितना समय आप अपने परिवार को देंगे, जो एक इमोशनल फीलिंग वाला अटैचमेंट है और वो अटैचमेंट एक जो सुकून देता है, सेटिस्फैक्शन देता है, वो आपके जीवन में बहुत अच्छे से उतरेगा। इस दिन आप अपने परिवार के साथ जितना ज़्यादा समय रहेंगे उतना ही आपके मस्तिष्क में, आपके दिमाग में एक शांति का एहसास आपको होता चला जाएगा। इस दिन आपका कोई काम कंप्लीट हो इसकी समाचार या सूचना आपको मिल सकती है। नए काम को शुरू करने के लिए दिन बढ़िया है, योजना बनाने के लिए दिन बढ़िया है, घर परिवार के लिए कुछ खर्चे वगैरह करने के लिए भी दिन बढ़िया है। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर दिन बढ़िया बना हुआ है। चौदह तारीख एक ऐसा दिन है जो आपको <clears throat> एक ऐसी सिचुएशन में लेकर के आएगा जहां आपका मन करेगा कि आप चीज़ों को, लोगों को प्रभावित करें और हर चीज़ अपने अनुसार चला ले जाए। आपको दिखावे से बचना होगा, अपनी इमेज को ज़बरदस्ती खींच खींच के इम्प्रूव करने से भी खुद को बचाना होगा। ये दिन आपके जीवन में कई नए परिवर्तनों को लेकर के आ सकता है जब आप अपने आप में कुछ लर्निंग करने के लिए इन्फ्लुएंस्ड अंदर से फील हो और साथ ही साथ आप कुछ नया ऐसा करने के लिए इन्फ्लुएंस फील कर जाएं अपने अंदर जो आने वाले समय में आपकी सोशल इमेज को बहुत बढ़िया तरीके से इम्प्रूव कर देगा। रिलेशन, एजुकेशन के लिए ये दिन बहुत अच्छा है, लेकिन सोशल इमेज वाले मामले पे बड़ा सावधान आपको रहना है। पंद्रह तारीख आपके लिए सिचुएशन को कॉम्प्लेक्स हो जाने तक मोड़ देगा। विवाद, मनमुटाव और एक तरह के झगड़े की स्थिति तक सिचुएशंस को ला सकता है। तो यहाँ आपको कुछ मामलों को इग्नोर करके चलना है, कुछ मामलों पर अपनी राय नहीं देनी है और कुछ मामलों पर हूँ हाँ करके मामले को क्लोज कर देना है।
जितना कम इन सिचुएशंस में इन्वॉल्व होंगे उतना पैनिकनेस आपके जीवन में नहीं होगी। तो 15 तारीख को इन चीज़ों का ध्यान रखिए और अपने आप को किसी भी ऐसी सिचुएशन में जो आपके अगेंस्ट काम करे उसमें खुद को जाने से बचाइए। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज के मामलों पर ये पंद्रह तारीख आपको बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रहा। अब बात करते हैं सोलह तारीख की। सोलह सितंबर का जो दिन है ये आपको एक तरह से सचेत करता है कि आप अपनी सिचुएशन को इस प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में लाने के लिए खुद उत्तरदायी हैं, जिम्मेदार हैं। तो आपने अपने ही आपको एक ऐसे जाल में फंसा दिया है जहां से आपके लिए निकलना थोड़ा मुश्किल हो रहा है और आप इसको अच्छी तरह से मैनेज और हैंडल कर सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि चीज़ें अगर आपके फेवर में नहीं हैं तो बहुत पैनिक नहीं हो। सोचिए कि चीज़ों को कैसे टैकल करूं और वो सारा आइडिया आना शुरू हो जाएगा। पहले सोचिए, थोड़ा सोचने की ज़रूरत है। खुद को समस्या से निकालना है, दूसरों के बारे में नहीं सोचना है। लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि आप अपने आप को उस तरह से नहीं मैनेज कर पा रहे हैं एक्चुअली जिस तरह से करना चाहिए। तो अपनी कैपेबिलिटी से कमज़ोर अपने आप को ना समझें, आपकी कैपेबिलिटी बहुत अच्छी है और उसे यूज़ करें। ये जो 16 तारीख है आपके मन में एक निराशा की भावना भी भरेगा, उस निराशा की भावना से ऊपर उठ के काम करने की ज़रूरत है। ये दिन भी रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्टिव नहीं है। सत्रह तारीख इन्हीं तीनों मामलों में साठ प्रतिशत तक आपको सपोर्ट करता है। साथ ही साथ इस बात के लिए भी इंडिकेशन देता है कि पैसों के लेन देन में सावधान रहें, उधार लेने और देने को परहेज करें। अगर कहीं दूसरे की मदद कर सकते हैं तो उससे पीछे नहीं हटें, अगर कर सकते हैं तो करें। साथ ही साथ इस बात का ध्यान रखें कि अपनी फीलिंग दूसरे के साथ नहीं शेयर करें, क्योंकि आपकी फीलिंग को गलत अर्थों में लिया जाएगा, समझा जाएगा और उसका मिस इंटरप्रेट करके आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा। ये दिन आपकी सोशल इमेज को <clears throat> एक तरीके से समझें ठीक रखेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसे और इम्प्रूव करने में आपके अपने योगदान की बहुत ज़रूरत है। अब बात करते हैं 18 तारीख की। 18 तारीख आपके लिए बढ़िया दिन होगा और बेहतर दिन होगा, 17 तारीख से और ज़्यादा बेहतर दिन होगा। वो इसलिए क्योंकि इस दिन आपकी एडोरेबलनेस बढ़ेगी, स्वीकार्यता समाज में बढ़ जाएगी, सम्मान और आपका जो एक मान है, ग्रेस है, ग्रेसियसनेस है, वो सभी बढ़ेगा। आप अपने आप में काफ़ी मोटिवेट फील करेंगे और उसी मोटिवेशन में आकर के आप सही निर्णय भी ले पाएंगे। ये दिन फिनांसेस के मामले में, एजुकेशन के मामले में, जॉब के मामले में, बिजनेस के मामले में, रिलेशन के मामले में और सोशल इमेज के मामले में सपोर्ट कर रहा है। तो सिंह राशि, ये था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का। ये राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.
हेलो कन्या राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। कन्या राशि आपके लिए 12 सितंबर का जो दिन है ये किसी भी दृष्टिकोण से, सबसे पहले अच्छी चीज़ें समझ लें, किसी भी दृष्टिकोण से बुरा नहीं है। ये दिन बहुत अच्छा है, रिलेशन के मामले में अच्छा है, सोशल इमेज के मामले में ये दिन अप्रॉक्सीमेटली 75% आपको सपोर्ट करता है, एजुकेशनल मामलों में भी सपोर्ट करता है। लेकिन इस दिन में एक समस्या ये है कि आपका मन उस आशंका से ग्रसित रहेगा जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है, कोई रिलेवेंस नहीं है। बिना वजह आप परेशान रहेंगे। जैसे होता है ना कभी कभी हमें कुछ मिस लगता है कि आज कुछ मिस है, क्या मिसिंग है पता नहीं, तो ये वैसा दिन है। तो वो जो मिसिंगनेस है, अपने माइंड को इस तरह से मैनेज करें कि वो मिसिंगनेस वाली फीलिंग को करें कि चलो ठीक है, जो मिसिंग है वो मिसिंग है, जब याद आएगा तब देख लेंगे, बाकी काम को कंप्लीट करते हैं। जैसे ही बाकी चीज़ों पर फोकस करते हैं, ये दिन पूरी तरह आपके फेवर में है और आप जो चाहेंगे वो चीज़ें होती चली जाएंगी। ठीक, तेरह सितंबर का जो दिन है ये सिचुएशन आपके फेवर में है या फेवर में नहीं है, पूरे दिन भर ये समझ में ही नहीं आने देगा। <laughs> और जब ये चीज़ समझ में नहीं आएगी तो आप ये नहीं कह सकते कि ये दिन मेरे खिलाफ था, आप ये भी नहीं कह सकते कि दिन मेरे फेवर में था। जहां जैसी अपॉर्चुनिटी मिलती है उसे वैसे ग्रैब करते चलिए, ठीक है, छोड़िए नहीं चीज़ों को। अगर आप इन इस इस सिचुएशन में चीज़ों को छोड़ते नहीं हैं और अपने आप को उस तरीके से आगे बढ़ाते हैं तो चीज़ें आपके लिए बेहतर होती चली जाएंगी। तो इस बात का ज़्यादा आपको ध्यान रखना है कि आप सिचुएशन को अपने फेवर में मोड़ने की बजाय अपने आप को पॉजिटिवनेस में मोड़ें, और जैसे ही आप एक पॉजिटिवनेस में आते हैं चीज़ें आपको सही दिखने लगेंगी। Once you feel a positiveness, उसी के सराउंडिंग देन आफ्टर आपको चीज़ें पॉजिटिव नज़र आने लगेंगी, और फिर उनको कैसे यूज करना है, दोहन कर, कैसे करना है, ये आपके समझ में आ जाएगा। आ, वैसे किसी नए काम को शुरू करने के लिए दिन अच्छा नहीं है, लेकिन बाकी सब चीज़ों में ये दिन ठीक ठाक है। रिलेशन के मामलों में 50% सपोर्टिव, एजुकेशनल मामलों में अप्रॉक्सीमेटली 80% तक सपोर्टिव, और सोशल इमेज के मामलों में थोड़ा सावधान रहिए। चौदह तारीख आपके लिए थोड़ा संघर्ष में स्थितियों को लेकर आता है, लेकिन हार मानने की जरूरत नहीं है क्योंकि जीत आपकी होगी। बट यहाँ ध्यान ये रखना है कि उस संघर्ष में स्थिति से अपने आप को पैनिक करके नहीं चलना है, ठीक है। जब संघर्ष हैं तो हैं और ग्रेसफुली उसमें इन्वॉल्व हो जाइए। दूसरे कुछ ऐसे मामले जहां शुरुआत में आपको लग सकता है कि ये वाले सिचुएशन आपसे मैनेज नहीं होंगे, लेकिन थोड़ा अगर अपने आप को आप उसमें इन्वॉल्व करते हैं तो आपको समझ में आएगा कि you can easily manage that things, और ये हो जाएगा। रिलेशन के मामले में थोड़ा सा स्ट्रगल बना रहेगा, बाकी एजुकेशन और सोशल इमेज के मामले में दिन सपोर्टिव है।
पंद्रह तारीख आपको कई सारी प्रॉब्लम्स को एक साथ दिखा देगा और उन सारी प्रॉब्लम्स को साथ लेकर आगे बढ़ जाइए। ये बिल्कुल वैसा ही मामला है जैसे आप कहीं जा रहे हैं, आपके पैर में चोट लग गई, ब्लीडिंग हो गई, अपना पैर छोड़ के थोड़ी भाग जाइएगा, अपना पैर तो लेके जाएंगे ना, ब्लीडिंग हो गई हो गई, अब उसके बाद भी चलना है तो चलना है, ऐसे ही है। तो प्रॉब्लम को साथ लेके चलना है, कैरी करके। प्रॉब्लम को छोड़कर चलने की या प्रॉब्लम को क्लोज करके आगे बढ़ने की मेंटेलिटी में तो दिन खत्म हो जाएगा। <clears throat> जब आप आगे बढ़ेंगे तो मिरेकली चीज़ें आपके फेवर में मुड़नी शुरू हो जाएंगी <clears throat> और जब मिरेकली चीज़ें आपके फेवर में मुड़नी शुरू हों तो ईश्वर को धन्यवाद दीजिए, अपना काम करिए और आगे बढ़िए। रिलेशन के मामले में ये दिन सपोर्ट नहीं करता, लेकिन एजुकेशनल मामलों में सपोर्ट करता है। सोशल इमेज के मामले में फिर सपोर्ट नहीं कर रहा। सोलह तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जब आप अपने आप को प्रूव करने के लिए, साबित करने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुकता महसूस करेंगे अपने अंदर। ये एक ऐसा इन्फ्लुएंशननेस है जो आपको, जिसकी एक्चुअली ज़रूरत तो नहीं है, पहले तो ये समझ लें, लेकिन फिर भी अगर कुछ सीखना चाहते हैं तो उसके लिए दिन बढ़िया है। दूसरों की बातों से प्रभावित होकर अपने निर्णयों को नहीं बदलें, अपने आप को दिखाने की कोशिश ना करें तो ज़्यादा अच्छा है, और थोड़ी सी मासूमियत अपनी बरकरार और बनाए रखें। मासूमियत बनाने का बेनिफिट क्या होगा? किसी काम में आप उतने सक्सीड नहीं हो रहे हैं, मासूम बने रहिए कि हाँ ठीक है यार, मेरे से फेलियर भी हो सकता है, कूल। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, सोशल इमेज पे ध्यान देना है, बाकी दोनों मामलों में ये दिन सपोर्टिव है। सत्रह तारीख आपके मन को बहुत ज़्यादा वॉलाटाइल कर सकता है, डिस्ट्रैक्शन बहुत हाई रहेगा, इसलिए एजुकेशनल मामलों में मन नहीं लगेगा। साथ ही साथ अपने टारगेट को अचीव करने के लिए आपका कंसंट्रेशन नहीं बनेगा। इस पूरे मामले में फोर्सफुली आप अपने कॉन्फिडेंस को बना सकते हैं और कंसंट्रेशन को भी ला सकते हैं। अगर कंसंट्रेशन आपने ज़बरदस्ती जानबूझकर या एक डिसीजन के साथ बना लिया थोड़ी देर के लिए, तो आपको समझ में आएगा कि चीज़ें उतनी प्रॉब्लमेटिक नहीं है, इजी टू हैंडल है। साथ ही साथ आपने अपने जीवन में पास्ट में क्या-क्या अच्छी अचीवमेंट्स हासिल करी हैं, कहाँ-कहाँ आप सक्सीड हुए हैं, थोड़ा सा खुद को याद कराइए। इससे आपका कॉन्फिडेंस और कंसंट्रेशन दोनों वापस आ जाएगा। किसी भी व्यक्ति को कोई सलाह इस दिन देने की ज़रूरत नहीं है। रिलेशन और एजुकेशन के मामलों में सपोर्ट ये बहुत अच्छा कर रहा है, लेकिन इमेज के मामले में ये दिन उतना सपोर्टिव नहीं है। अठारह तारीख एक ऐसा दिन है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि अब यहाँ से आगे आपको किधर जाना चाहिए। मोरल्स का साथ दीजिए, नैतिकता का पालन करिए, सत्य का साथ दीजिए, बिल्कुल सेल्फिशनेस को हटा दीजिए। लेकिन इस बात का भी ध्यान दीजिए कि आप अपने दायरे से बाहर निकलकर सोचने की मुद्रा या तैयारी कर लें। अगर ऐसा कर लेते हैं तो ये दिन आपको अलग तरीके से सपोर्ट करेगा, जहां चीज़ें आपको नज़र आनी शुरू होंगी कि अच्छा मैं इस तरह से आगे बढ़ूं तो ये सब चीज़ें मेरे फेवर में आ सकती हैं या इन चीज़ों को मैं इस तरह से टैकल और हैंडल कर सकता हूं। तो वो चीज़ें करिए और ये दिन आपको अच्छी तरह से सपोर्ट करेगा। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में अठारह तारीख सपोर्टिव बना है। तो कन्या राशि, ये था आपका राशिफल बारह से अठारह सितंबर तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.
हेलो तुला राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। तुला राशि आपके लिए 12 सितंबर का दिन बहुत अलग तरह से रहेगा। पहली चीज़ तो ये दिन अच्छा है, किसी नए काम को शुरू करने के लिए भी दिन बढ़िया है। इस दिन लोग आपका फ़ायदा उठा सकते हैं आपकी अच्छाई का, तो उस एक चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी ये दिन किसी तरह से प्रॉब्लम नहीं कर रहा, सपोर्ट बना हुआ है और जिन जिन चीज़ों में, जिन जिन कार्यों को आप हाथ में लेंगे उसमें आपको सफलता सुनिश्चित है। तो रिलेशन एजुकेशन के मामले में ये दिन सपोर्टिव है, लेकिन इमेज का आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। लोग अगर आपका फ़ायदा उठा गए तो आपकी इमेज में थोड़ा खराबी आ सकती है। तेरह तारीख को भी आपको अपनी इमेज पर ध्यान रखना है, क्योंकि आपकी रूडनेस इस दिन थोड़ी बढ़ सकती है। इसके अलावा इसी रूडनेस को अगर आप अपने काम में फोकस कर लेते हैं तो आपके काम अच्छी तरह से कंप्लीट होंगे। दूसरों को मैनिपुलेट करने में आप इस दिन थोड़ा एक्सपर्ट रहेंगे, तो दूसरों को मैनिपुलेट करके उनको अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना भी आपको आएगा, ये आप कर सकते हैं और आपको एक्चुअली करना चाहिए। बस ये ध्यान रखिएगा कि इस दिन अपने मन की फीलिंग्स दूसरों से मत बताइए। रिलेशन के मामले में ये दिन सपोर्ट नहीं करता। एजुकेशनल मामलों में ये दिन इंटेंशनली सपोर्ट करेगा, अगर आप इंटेंशन लाते हैं तो ही सपोर्ट करेगा। और सोशल इमेज का मैंने बता दिया है। चौदह तारीख आपके लिए ऐसा दिन होगा जो एजु अच्छा चलो एजुकेशन ही कह देते हैं, एजुकेशनल मामलों में फुल सपोर्ट करता है। फिनेंशियल मामलों में ये दिन पूरा सपोर्ट कर रहा है और फिनेंशियल मामलों में सिर्फ सपोर्ट नहीं कर रहा, एक बढ़िया योजना बनाने तक आपको सपोर्ट करता है जो आपके जीवन में एक नई दिशा देनी आपको शुरू कर दे, यानी एक नया अर्निंग सोर्स भी आपके जीवन में बने, इसकी पॉसिबिलिटी भी बन सकती है। इस दिन आपके द्वारा लिए गए मोस्टली डिसीजन सही साबित होंगे और इसलिए अपने आप को बहुत ज़्यादा हेजिटेशन में नहीं लाना है। कुछ डिसीजन आपने लिया तो उस पर आगे बढ़ जाइए, लेकिन दूसरों के मामले में डिसीजन देना नहीं है, ठीक। रिलेशन के मामले में ये दिन अच्छा बना है, बुरा नहीं है। और सोशल इमेज, एजुकेशन का बता चुका हूँ। सोशल इमेज के मामले में ये दिन उस तरह से सपोर्ट करेगा कि आप अपने आप से कितना मतलब रखते हैं। अगर अपने आप से मतलब रखते हैं तो आपकी इमेज बढ़ेगी, और अगर आप लोगों का ख्याल करेंगे तो गड़बड़ होगी चीज़ें। पंद्रह तारीख आपको स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ने में सपोर्ट करता है, तो एक एक कदम करके चलिए, जल्दबाजी मत करिए। जल्दबाजी आपकी इस दिन दुश्मन होगी। और चीज़ों को किस तरह से मैनेज करना है सोचिए, करिए और हो जाएंगी। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज के मामले में ये दिन सपोर्ट कर रहा है। सोलह तारीख आपके लिए ऐसा है जब आपको अपने काम खुद करने चाहिए, दूसरों पर बिल्कुल भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है और दूसरों को अपना सीक्रेट नहीं बताना और दूसरों के साथ थोड़ा लेन देन के मामलों में सावधान भी रहना है, क्योंकि ये दिन आपको धोखा मिलने वाला है। और जो धोखा आपको मिलेगा वो इस तरह का होगा जैसे कभी-कभी कुछ अपने ही धोखा दे देते हैं तो एक टीस होती है, एक दर्द होता है, पीड़ा हो जाती है, लेकिन हम कह नहीं पाते, ये वो वाला है। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखिए। साथ ही साथ ये दिन क्योंकि अपनों वाला ही मामला है तो रिलेशन में ये सपोर्ट नहीं कर रहा। एजुकेशनल मामलों में डिस्ट्रैक्शन दिखाता है और सोशल इमेज के मामले में बड़ा सावधान आपको रहना है। सत्रह तारीख तुला राशि 50 परसेंट आपके सपोर्ट में रहेगा, दूसरे वाले को बता रहा हूँ, और ये 50 परसेंट जो आपके सपोर्ट में रहेगा इसमें चीज़ों को कैसे मैनेज करना है और कितना मैनेज करना है ये प्लानिंग करके काम करिए। जो 50 परसेंट आपके सपोर्ट में नहीं है उसको लेकर इग्नोरेंस में आ जाइए, छोड़ दीजिए चीज़ों को, अगले दिन देखेंगे। हाँ, अगले दिन देखेंगे। जब आप चीज़ों को छोड़ देंगे, पैनिक नहीं होंगे, डिसीजन जल्दी से नहीं लेंगे और एक दिन के लिए गैप ले लेंगे तो अगले दिन तक चीज़ें मैनेज हो जाएंगी। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में केवल 50 परसेंट सपोर्ट कर रहा है। 18 तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जो आपको आपके लक्ष्यों को प्राप्त करने में बहुत सपोर्टिवनेस दिखाएगा, मदद करेगा, हेल्प करेगा और साथ ही साथ आपके माइंड में ऐसे ऐसे आइडियाज़ आएंगे कि आप अपने काम को कैसे करें, अपने काम को कैसे निपटाएं। लोगों को प्रभावित करना, मैनिपुलेट करना, ये सब आपको आएगा। डिसीजन लेना, कठोर निर्णय लेना, ये सारी चीज़ें आपके लिए पॉजिटिव हैं और आप इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन रिलेशन के मामले में दिन सपोर्ट नहीं कर रहा। एजुकेशनल मामलों में दिन सपोर्टिव है, लेकिन सोशल इमेज के मामले में ये दिन कहता है थोड़ा होशियार रहिएगा। तो तुला राशि, ये था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलूंगा, बाय बाय। हेलो वृश्चिक राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। वृश्चिक राशि आपके लिए 12 सितंबर का दिन अलग रहेगा और अच्छा रहेगा। अलग इस सेंस में रहेगा कि आप किसी नए योजना में आगे बढ़ सकते हैं, कोई नया प्रोजेक्ट मिल सकता है, किसी नए काम का आइडिया दिमाग में आ सकता है। और अच्छा इस सेंस में रहेगा कि जिस मामले को हाथ में लेंगे सफलता उसमें मिलेगी और सफलता कहीं गई नहीं है। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन सपोर्ट करता है। तेरह तारीख कुछ आपको मनोरंजक चीज़ों की ओर मोड़ देगा और आप अपना अपना ज़्यादातर समय आरामदेह सिचुएशन को एंजॉय करने में लगा सकते हैं। इस आरामदेह सिचुएशन में भी आपको लगेगा कि कुछ बेहतर हो जाए, बढ़िया हो जाए, चमत्कार हो जाए, मिरेकल हो जाए, तो इन इस तरह की चीज़ों को ना सोचिए। कुछ भी आपके सोचने भर से नहीं होगा, आपको काम करना पड़ेगा। तो ये दिन आपको थोड़ा सा कर्म से हटा दे, थोड़ा मनोरंजन इत्यादि में इन्वॉल्व कर दे, इस बात की संभावना है, तो थोड़ा उसे भी इंजॉय करिए, कोई बुराई नहीं है। लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा इमेजिनेशन में मत जाइए। मैं यहाँ निगेटिव थिंकिंग नहीं कर रहा हूँ, इमेजिनेशन, क्योंकि वो इमेजिनेशन आपको किसी भी रूप में फेवर नहीं करती और ना आपके फ़ायदे की है। लेकिन अगर योजना बनाने के लिए कुछ इमेजिनेशन करते हैं तो ठीक है। बाकी रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में दिन सपोर्ट कर रहा है।
चौदह तारीख आपको द्विपक्षीय मामलों में बहुत सपोर्ट करेगा। रिलेशन के मामले में ये दिन बहुत बेहतर है। इस दिन आप एक दूसरे को अच्छे से समझ पाएंगे और एक दूसरे को सपोर्ट कर पाएंगे। साथ ही साथ अपने पार्टनर के साथ में यानी बिजनेस पार्टनर के साथ में आप अपने रिलेशन को और इम्प्रूव कर सकते हैं। इस दिन एजुकेशनल मामलों में चीज़ें आपके पक्ष में उस तरह मुड़ेंगी जैसा आप चाहते हैं और social image according to you change होती चली जाएगी। लेकिन व्यापार और जॉब वाले मामले में आपको अपने फोकस को बरकरार रखना होगा, तभी सफलता मिलेगी। पंद्रह तारीख आपके लिए एक परिवर्तन को लेकर आता है, साथ ही साथ ईश्वर की कृपा और अनुकंपा को भी। लेकिन ईश्वर के दूतों की दृष्टि आपके ऊपर रहेगी, इसलिए कोई भी अनैतिक कार्य इस दिन ना करें और स्वार्थहीनता का थोड़ा परिचय दें। इस दिन आप अपने एक तरह से अपने आप को समर्पित करें ईश्वर के प्रति, क्योंकि जो परिवर्तन आपके जीवन में होंगे वो फॉर्चुनेट होंगे, अच्छे होंगे, आपको अच्छे भी लगेंगे और आपके बेहतर भविष्य के लिए ही होंगे। तो ऐसे कुछ मामले जहां आपके अंदर एक स्पिरिचुअल फीलिंग आनी शुरू हो जाती है, थोड़ा ध्यान, भक्ति, पूजा, इन चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व करें और इसका बढ़िया बेनिफिट आपको पंद्रह तारीख को देखने को मिलेगा। ये दिन भी सोशल इमेज, रिलेशन और एजुकेशन के मामलों में बहुत सपोर्टिव है। एजुकेशन के मामले में तो कुछ ज़्यादा ही सपोर्टिव है। सोलह तारीख आपके जीवन में ऐसा दिन होगा जब फिनेंशियल मामलों में अगर आप किसी क्राइसिस का सामना कर रहे हैं तो उससे बाहर निकलने की योजना दिमाग में आ जाएगी। भविष्य को लेकर कोई प्लानिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए दिन सही है। किसी नए काम को शुरू करने के लिए दिन सही है। अपने लगे लगाए काम में आगे बढ़ते रहने के लिए दिन सही है। आपकी जॉब या बिजनेस के मामलों में इमेज पहले से ज़्यादा इंप्रूव होगी। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर स्कॉर्पियोस ये दिन बढ़िया है आपके लिए। सत्रह तारीख आपको एक ऐसी सिचुएशन में लाएगा जहां आप अपने आप को साबित करने के लिए बड़ा उतावलापन फील करेंगे। इस उतावलेपन से आपको बचना है, बस एक काम करना है। बाकी ये दिन पूरी तरह से आपके फेवर में है। साथ ही साथ ये ध्यान रखिए कि जब आप अपने आप को साबित करना चाहते हैं तो कई बार दूसरों की अनर्गल बातें सुनने लगते हैं और दूसरों के बेवकूफ़ी भरे आइडियाज़ बड़े काम के लगते हैं, तो उस एक चीज़ से अपने आप को बचाना है, ठीक है। बाकी दिन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप धीरे धीरे चलें, फोकस करके चलें, चीज़ें आपके पक्ष में रहेंगी। एजुकेशनल मामले फुल सपोर्ट में हैं, रिलेशन के मामले भी सपोर्टिव हैं, सोशल इमेज आपको सपोर्ट नहीं कर रहा। अट्ठारह तारीख आपको एक ऐसे पर्सन के रूप में कन्वर्ट करेगा जो अपने आप से ही घबरा जाए, अपने ही कैपेबिलिटी से डर जाए। तो यहाँ अपने डर को थोड़ा ओवरकम करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और जितना आप अपने पर भरोसा करेंगे सफलता उतनी ज़्यादा मिलेगी, रेशियो उतना बढ़ेगा जितना आप स्वयं पर बिलीव करेंगे। और आपका जो बिलीव सिस्टम होना चाहिए वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि थोड़े ही मामले में डामाडोल हो जाए। थोड़ा इंप्रूवमेंट लेकर के आइए अपने अंदर और अपने लक्ष्यों को एक लिमिटेड टाइम के भीतर क्लोज करने की कोशिश करिए और ये हो जाएगा। हालांकि ये दिन उतना सपोर्टिव नहीं है, लेकिन मेंटेलिटी पॉजिटिव करके आप इस दिन को पूरा सपोर्ट में ला सकते हैं।
ये दिन रिलेशन के मामले में, सोशल इमेज और एजुकेशन, इन तीनों मामलों में 70% से ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर रहा। तो वृश्चिक राशि, ये था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो धनु राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। धनु राशि आपके लिए 12 सितंबर का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है, क्योंकि आपके अंदर नेतृत्व की क्षमता का इस दिन विकास होगा। अगर आप किसी स्पेसिफिक चीज़ को टारगेट करके आगे बढ़ते हैं और प्लानिंग के साथ काम करते हैं तो जो भी सपोर्ट और हेल्प आपको चाहिए इस चीज़ में वो मिलती चली जाएगी। तो ये दिन बहुत अच्छा आपके फेवर में है। नए काम को शुरू करने के लिए भी दिन अच्छा है, अपने काम को और आगे बढ़ाने, सुचारू रूप से चलाने के लिए भी ये दिन बढ़िया है। सामाजिक तौर पर आपकी स्वीकार्यता और बढ़ेगी और आप अपने आप को एक अच्छी पोजीशन पर महसूस करेंगे, पाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन अच्छा है, लेकिन रिलेशन वाले मामले में एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अपने ईगो को थोड़ा सा मैनेज करके रखिए। तेरह तारीख आपके लिए ऐसा दिन होगा जब आप अपने परिवार को लेकर काफ़ी पॉजिटिव रहेंगे। फैमिली के प्रति अपने उत्तरदायित्व और कर्तव्यों का पूरी तरह से निर्वहन करने में सक्षम रहेंगे। इस दिन आपके द्वारा अपने बारे में, परिवार के बारे में, परिवार के सदस्यों के बारे में लिए गए निर्णय, सोचे गए प्लान बढ़िया होंगे, सही साबित होंगे। लोग आपकी तारीफ करेंगे। आप थोड़ा प्रकृति प्रेमी रहेंगे, प्राकृतिक चीज़ें आपको बहुत अच्छी लगेंगी और आप अपने आप को एक इन्फ्लुएंसर की तरह अगर चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहेंगे तो नहीं। अदरवाइज चीज़ें आपके फेवर में हैं। ये दिन किसी तरह से भी आपको निगेटिव सपोर्ट नहीं या मतलब निगेटिव नहीं कर रहा, लेकिन पॉजिटिव सपोर्ट कर रहा है, ऐसा समझें। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में दिन बढ़िया बना हुआ है। चौदह तारीख कुछ समस्याओं को आपके सामने अचानक से लेकर के आ सकता है, तो उन सारे समस्याओं की काउंटिंग करिए और देखिए सबसे बड़ी वाली कौन सी है, बस उसी को टैकल करके क्लोज करने की कोशिश कीजिए। बाकी छोटी मोटी समस्याओं को बना रहने दीजिए। वो छोटी मोटी समस्याएं ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करेगी और बड़ी वाली रिजॉल्व हो जाएगी। इस तरह से चीज़ें आपके फेवर में होंगी। स्वास्थ्य लाभ के लिए यह दिन बहुत अच्छा है। आपके इम्यूनिटी सिस्टम में और सुधार हो सकता है। परिवार में किसी के स्वास्थ्य में कोई प्रॉब्लम थी तो उसमें भी सुधार की संभावना दिखती है, लेकिन रिलेशन में चीज़ें 40 परसेंट आपके फेवर में है। एजुकेशनल मामले में यह दिन पूरा सपोर्ट करता है और सोशल इमेज के मामले में आपको खुद सावधान रहने की ज़रूरत है। पंद्रह सितंबर का दिन आपको <clears throat> देखिए, ये दिन इस तरह से है जब पहली चीज़ आप चाहेंगे कि आपकी इमेज और ज़्यादा इंप्रूव हो, लोग आपको अप्रिशिएट करें, सब कुछ होगा, लेकिन आपको दिखावे से बचना होगा। दिखावा इस दिन आपका दुश्मन होगा, तो उस चीज़ से बचिए। साथ ही साथ दूसरे लोगों के आइडियाज़ पर काम करने से भी बचिए। दूसरे लोग आइडियाज़ देते हैं, सुन लीजिए, उनकी बातों में, उनके आइडियाज़ में से क्या-क्या काम का है वो निकाल लीजिए, फिर एनालाइज करिए, सोचिए कि ये करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, या इसमें क्या सुधार करना चाहिए। मतलब किसी की भी बातें सुने, लेकिन जिस आइडिया पर आप काम कर रहे हैं पंद्रह तारीख को, वो आइडिया आपका होना चाहिए, ठीक है।
<clears throat> अच्छा, इस दिन इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा कि किसी भी चीज़ में अतिरेकता यानी एक्सट्रीमनेस में नहीं जाना है, थोड़ा कूल बने रहेंगे तो बढ़िया रहेगा। रिलेशन के मामले में ये दिन बढ़िया है, एजुकेशन के मामले में बढ़िया है, बस सोशल इमेज के मामले में ये दिन अच्छा नहीं है, सपोर्ट नहीं करता। 16 तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जब अगर आप थोड़ा सा डेविलिशनेस अपने अंदर रखते हैं तो चीज़ें अच्छी रहेंगी। डेविलिशनेस का मतलब हुआ अपने काम से काम रहना और अपने फ़ायदे को फर्स्ट प्रायोरिटी दे देना, दूसरे के बारे में कम से कम सोचना। लेकिन यहाँ आपको एक चीज़ का और ध्यान देना है, वो ये कि जिन लोगों ने आपको पहले धोखा दिया था, नुकसान उनकी वजह से अगर आपका हुआ था और आपके किसी काम से आपका फ़ायदा और उनका नुकसान हो रहा है तो बाकायदा उनका नुकसान होने दीजिए खुशी के साथ में। और अब डेविलिशनेस का ध्यान ये रखना है कि जब ज़रूरत पड़ जाए तो आप बताएं कि आपका नुकसान मैंने होने दिया क्योंकि मेरा फ़ायदा हो रहा था। तो यहाँ थोड़ा सा डेविल प्ले करना अच्छा रहेगा, लेकिन जब तक आपका फ़ायदा हो नहीं जाता तब तक मुंह नहीं खोलना है, पहले से बड़ाई नहीं करनी है, जीत जाइए तब कर लीजिए, ठीक है। दूसरे, किसी रिस्की मामले में <clears throat> जो पर्सनल लेवल पर है उसमें आगे बढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए ये दिन सपोर्ट कर रहा है, लेकिन ये दिन सोशल इमेज के मामले में सावधान रहने को कहता है, एजुकेशनल मामलों में डिस्ट्रैक्शन रहेगा और रिलेशनशिप के मामले में आप बड़े सेल्फिश रहेंगे, इस वजह से थोड़ी समस्या रह सकती है। अब बात करते हैं सत्रह तारीख के। सत्रह तारीख आपके लिए ऐसा दिन होगा जब आपका मूड थोड़ा सा उखड़ा या आपका जो पर्सनालिटी इस दिन है वो थोड़ी सी रूड नेचर की हो, इसके बावजूद आप लोगों को इन्फ्लुएंस कर पाएंगे अगर चाहें तो, उनसे अपना काम निकलवा पाएंगे अगर चाहें तो, और अपने टारगेट को पूरा कर पाएंगे अगर चाहें तो, क्योंकि बड़ा कैजुअलनेस वाला मामला भी इस दिन आ जाएगा, आराम से बैठ जाएंगे, तो अगर आप चाहेंगे तो हो जाएगा। अगली चीज़, कठोर मामलों पे निर्णय ले पाएंगे, कड़े फैसले कर पाएंगे, और साथ ही साथ अगर किसी से बदला लेने की मेंटेलिटी आती है तो इस मेंटेलिटी को कैरी नहीं करना है, छोड़ देना है इस चीज़ को। रिलेशन के मामले में ये दिन सपोर्ट नहीं करता, सोशल इमेज के मामले में ये दिन सावधान रहने को कहता है, लेकिन एजुकेशन के मामले में इस दिन आप अपने आप को जितना इन्वॉल्व करेंगे उतना फ़ायदा मिलेगा। अठारह तारीख आपके लिए ऐसा दिन होगा जो आपको <clears throat> एक तरह से खींचेगा कि आप कुछ करें और दिखाएं दुनिया को, ये दिखावा नहीं करना है, ठीक। सीखने के लिए, लर्निंग के लिए ये दिन बहुत अच्छा है। अपने आप को खुद इन्फ्लुएंस करके अपने पर्सनैलिटी को मोल्ड करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। अपने से पंद्रह वर्ष से ज़्यादा उम्र के लोगों की बातों के प्रभाव में नहीं आना है, ये ध्यान रखना है। और साथ ही साथ किसी भी ऐसी चीज़ में अपने आप को कनेक्ट नहीं करना जिसके बारे में आप जानते हैं कि यहाँ पर एक लालच तो है लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा है, तो उस चीज़ से खुद को दूर रखना है। बाकी रिलेशन में दिन बढ़िया है, एजुकेशन के मामले में बढ़िया है, सोशल इमेज के मामले में सपोर्टिव नहीं है। तो धनु राशि, ये था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का राशिफल आपको कैसा लगा? अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो मकर राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। मकर राशि, आपके लिए 12 सितंबर का दिन ऐसा होगा जब आपको थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि दूसरे लोग आपका फ़ायदा भी उठा सकते हैं और धोखा भी दे सकते हैं। साथ ही साथ आपकी कोई योजना धाराशायी हो जाए, इस बात की संभावना बनी है। किसी नए प्लान पर काम शुरू होते ही काम तमाम हो जाए, इसकी <laughs> संभावना भी बनी हुई है। इस पूरे मामले में आपको पहला काम ये करना चाहिए कि इस दिन को चुपचाप निकल जाने दीजिए शांति से। जो रूटीन वर्क आपके हैं डेली के, उन्हें डिसिप्लिन के साथ फॉलो करिए, काम करिए। कुछ नया करने की कोशिश ना करिए, जैसे ऑफिस में अपने बॉस को इन्फ्लुएंस करने का प्रयास ना करें, बिजनेस में ज़्यादा मैनिपुलेशन ना करें, चीज़ों को ईजी तरीके से चलने दें और घर में अपनी फीलिंग बहुत ज़्यादा लोगों से शेयर नहीं करें। पैसों के लेन देन के मामले, लीगल के मामलों में होशियार रहिएगा। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, तीनों मामलों पर यह दिन सपोर्ट नहीं करता। तेरह तारीख ऐसा दिन है जो साइमल्टेनियसली दो कामों को एक साथ करने में मदद करेगा। मतलब आप एक मल्टीटास्कर होंगे, लेकिन दो काम के लिए, दो से ज़्यादा के लिए मल्टीटास्किंग नहीं करनी है, क्योंकि उससे ज़्यादा में फिर चीज़ें खराब हो जाएंगी। इस दिन धन को लेकर के या व्यापार को लेकर के या जॉब को लेकर के आप जिस प्रकार की योजनाएं बनाएंगे या जिन योजनाओं पर काम करेंगे उसमें पॉजिटिविटी है, आपके बेनिफिट में चीज़ें हैं, लेकिन अहंकार में नहीं आना है और बड़बोलेपन में या दिखावे में भी नहीं जाना, इसका ध्यान रखिएगा। किसी ऐसे काम को जो आप करना चाहते हैं लेकिन अभी नहीं कर सकते हैं, उसके बारे में एक फील आ जाता है तो फील लेते रहिए, लेकिन उस चीज़ में अभी जाने की ज़रूरत नहीं है, मना है आपके लिए। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, तीनों मामलों पे ये दिन सपोर्ट करता है। चौदह तारीख आपके लिए बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। रिलेशन के मामले में ये बहुत अच्छा, एजुकेशनल मामलों में भी बहुत अच्छा है और सोशल इमेज आपकी अपने आप इंप्रूव होगी। इस दिन आर्थिक मामलों में कुछ ऐसा हो सकता है जो एक प्रतीक्षा को, एक इंतजार को ख़त्म कर दे। फिनेंशियल मैनेजमेंट पहले से सुधार में आ जाएगा। आपके द्वारा किए गए कार्यों में संपूर्णता या कंप्लीटनेस आपको मिल जाएगी। सफलता मिल सकती है इस दिन अगर आप किसी स्पेसिफिक चीज़ को पाना चाहते हैं। नए काम को शुरू करने और अपने काम को और बढ़ाने के लिए ये दिन बहुत अच्छा है।
पंद्रह तारीख थोड़ा सा आपको निराश कर सकता है। <clears throat> सिचुएशन आपको सिचुएशन परिस्थितियां आपको परेशान कर सकती हैं, लेकिन ये जो भी परेशानी है ये एक्चुअली नहीं है, लेकिन आपको फील होगी। आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए कि आप परिस्थितियों के दबाव और प्रभाव में आकर के अपने डिसीजन को या टारगेट को चेंज ना करें। जो जैसा है उसे वैसा रहने दें, अपने उसी प्लान पर काम करें, उसी टारगेट को अचीव करने की कोशिश करें। सिचुएशन धीरे धीरे आपके फेवर में आएंगी। किसी नए काम को शुरू करने के लिए हालांकि ये दिन बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन इस मामले पर योजना बना सकते हैं। जो आपका रूटीन वर्क है उसमें सफलता मिलने की गुंजाइश बहुत अच्छी बनी है। रिलेशन और एजुकेशन में ये दिन सपोर्ट करता है, लेकिन सोशल इमेज के मामले में पंद्रह तारीख सपोर्टिव नहीं है। सोलह सितंबर का दिन <clears throat> आपको कुछ काम के बोझ के नीचे दबा सकता है। आप इरिटेट हो सकते हैं कि लोग आपकी मदद क्यों नहीं कर रहे, या वे लोग जिनसे आपको मदद की उम्मीद है उनसे हेल्प क्यों नहीं आ रही है, या लोग आपकी फीलिंग को समझ क्यों नहीं रहे हैं। लोगों पर उम्मीदें करना छोड़ दीजिए और अपने काम से काम रहिए। साथ ही साथ वो काम जो आपके क्राइटेरिया में नहीं है और अनायास आपके पास आ रहा है, ठीक है, उससे अपने आप को हटाना और बचाना है। जैसे आप ऑफिस में अकाउंटिंग का काम करते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन का कोई काम आपको दिया जा रहा है कि यार ये आप देख लेना, तो मना कर दो, भैया मैं अकाउंटेंट हूँ, इस काम में चीज़ों को ख़राब कर देंगे हम या हमसे ख़राब हो जाएगा। फिर भी फोर्स करें तो उनको एक कहावत सुना दीजिएगा, जिसका काम उसी को साझे, दूजा करे तो डंका बाजे। डंका बाजे मतलब सबको पता चल जाता है कि इस आदमी ने किसी और का काम करना शुरू किया और सब चौपट हो गया। तो पहले एक कंफर्मेशन ले लीजिएगा कि अगर मैं मेरे क्राइटेरिया से बाहर की, मेरे जेनर से बाहर का काम करूं और चीज़ें ख़राब हों तो I will not responsible. ये पहली चीज़ है। ऑफिसेज में ऐसी सिचुएशन आ सकती है, तो ज़रूरत पड़े तो मेल अपने बॉस को वन टू वन में कर देना पर्सनली, कि पर्सनल मैंने आपको मेल कर दिया, बाकी आप देख लेना। तो वो थोड़ा सिक्योर हो जाएंगे कि अरे ये तो फंसा देगा <laughs> या फंसा देगी। यहाँ एक और ध्यान रखना है <clears throat> कि परिवार के मामले पर आपके द्वारा जो आप सोच रहे हैं ज़रूरी नहीं वैसा ही परिवार सोचे। तो आपकी और उनकी सोच में जो भिन्नता है, इस भिन्नता को फील तो करेंगे लेकिन एक्सप्रेशन में नहीं लाना है। रिलेशन और एजुकेशन में ये दिन अच्छा है, लेकिन सोशल इमेज के मामले में बढ़िया नहीं है। सत्रह तारीख आपको धोखा मिल सकता है। ये धोखा आपके अपनों के द्वारा दिया जा सकता है या अपने ऐसे लोग जिन पर आपने पहले भरोसा किया था उनके द्वारा मिल सकता है। इस पूरे मामले में पहला काम आपको यह करना है कि बड़े और भारी काम थोड़ा सा टाल दें एक दिन के लिए तो अच्छा रहेगा। दूसरे जो अलग काम है, छोटे-छोटे हैं, अपने ऊपर रिलाई करें और अपने काम को खुद करने की कोशिश करें, दूसरों को डेलीगेट करके काम नहीं करवाना है इस दिन।
सोलह तारीख को दूसरों को डेलीगेट कर सकते थे, सत्रह को नहीं डेलीगेट करना, ठीक है। सत्रह तारीख को अपनी फीलिंग भी दूसरों को नहीं बतानी, दूसरों के बारे में निगेटिव थॉट्स जो आपके चलते हैं वो भी किसी को नहीं बताना, और अपना दुखड़ा तो कतई नहीं रोना है। ये दिन सोशल इमेज के लिए बिल्कुल बेकार है, रिलेशन के मामले में सपोर्ट नहीं कर रहा, और एजुकेशन के मामले में डिस्ट्रैक्शन तो नहीं बनाएगा, लेकिन एजुकेशन में मतलब जब आप पढ़ाई लिखाई करेंगे तो वो चीज़ें कैच ना हो, इस तरह की सिचुएशन हो सकती है। अब लेते हैं अठारह तारीख। अठारह तारीख मकर राशि आपके लिए ऐसा दिन होगा जब आप स्वप्नों की दुनिया या इमेजिनरी दुनिया में चले जाएं, कैजुअलनेस में आ जाएं, सोचें कि काश सब कुछ हो जाए, चीज़ें अपने आप अच्छी हो जाएं, मेरे साथ ये हो जाए, वो हो जाए, ये हो जाए, ये सब फालतू की चीज़ें हैं। प्लानिंग करना है तो उसके लिए ये दिन सुपर्ब है, बहुत बढ़िया है। बाकी कैजुअलनेस की वजह से या बिना वजह की इमेजिनरी थिंकिंग की वजह से आप इस पूरे दिन को यूजलेस कर देंगे। तो इस चीज़ को अगर आप चाहें, अब यहाँ पर डिसीजन जाएगा, अगर आप चाहें तो डिसाइड करके अपने आप को कर्मों में लगा सकते हैं, कैजुअलनेस से बाहर ला सकते हैं। अगर आप कैजुअलनेस से बाहर आते हैं तो जो भी चीज़ इस दिन आप अचीव करना चाहते हैं उसके अचीव होने की फुल संभावना बनी हुई है, ठीक है। रिलेशन के मामले में दिन बहुत अच्छा है, एजुकेशनल मामलों में ये दिन डिस्ट्रैक्शन देता है और सोशल इमेज के मामलों में कोई समस्या नहीं देता। तो मकर राशि, ये था आपका राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलूंगा, बाय बाय। हेलो कुंभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। कुंभ राशि आपके लिए 12 सितंबर का 12 सितंबर का जो दिन है ये बुरा नहीं है, लेकिन आपका मन थोड़ा सा उदास रहेगा, निराश भी रहेंगे। ये सारी चीज़ें सिर्फ मेंटल हैं। एक मेंटल स्टेटस ऐसी है जो आपको नकारात्मक चीज़ों को जल्दी देखने पर मजबूर करेगी, पॉजिटिविटी कम दिखेगी। लेकिन आप अपने टारगेट, अपने लक्ष्य की ओर, अपने डेली रूटीन की ओर लगे और बने रहें, राहें आसान हैं, कोई मुश्किल नहीं आएगी। और जहां मुश्किल दिखती है वो मृग तृष्णा जैसी है, <clears throat> यानी बस वो दूर से नज़र आ रही है, सचमुच में वैसी सिचुएशन नहीं है। तेरह सितंबर का जो दिन है ये आपको काफ़ी ऊर्जा देता है। इस ऊर्जा को अगर सही तरीके से आप इस्तेमाल कर ले जाते हैं तो जो प्लानिंग कर रहे हैं उस प्लानिंग में सफलता मिल जाएगी। लेकिन इस ऊर्जा को अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल करने की बजाय अपने आप को प्रूव करने में लग जाते हैं, साबित करने में लग जाते हैं, लोगों को प्रभावित करने में लग जाते हैं, तब सब गड़बड़ हो जाएगी। तो प्रभावित नहीं करना है, ऊर्जा को इस्तेमाल करिए, अपने काम से काम रखिए और अपने काम पर आगे बढ़ते जाइए। आपका काम होता जाएगा, चीज़ें दिखती जाएंगी, प्रूफ होता जाएगा, लोगों को एक तरह से प्रभावित आप करते जाएंगे। करना नहीं है, यह ऑटोमेटिक होगा। यहाँ इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि दूसरे लोग जो पंद्रह वर्ष आपसे ज़्यादा उम्र के हैं उनकी बातों के इन्फ्लुएंशन में बिल्कुल आना नहीं है, अपने दिमाग से काम करना है। एग्रेशन आपका दुश्मन होगा, लेकिन इसी एग्रेशन को अगर पैशन में कन्वर्ट कर लेते हैं तो आपके लिए ये दोस्त की तरह काम करके हेल्प कर देगा। यहाँ आपके लिए आने वाले समय में नई अपॉर्चुनिटीज़ दिखती हैं, आपके दिमाग में नए आइडियाज़ आ सकते हैं। इन सभी पर काम करना है और अपने आप को आगे ले जाना है। दिन बढ़िया है। रिलेशन और एजुकेशन के मामले में सपोर्टिव, लेकिन सोशल इमेज के मामले में सपोर्टिव नहीं है। चौदह सितंबर का दिन आपके चलते हुए काम को रोक सकता है। एक पॉज मोमेंट आपके जीवन में आ सकता है या ऐसी सिचुएशन आ सकती है जब आपको लगे कि अभी आप हैंग आउट पोजीशन में आ गए हैं। ये हैंग आउट पोजीशन नहीं है, ये सचमुच का पॉज है जो आपके जीवन में एक तरह से आपको पुनर्विचार करने के लिए समय देता है, अपनी योजनाओं में बदलाव करने के लिए समय देता है, बिना किसी नुकसान के आपको आगे बढ़ने के लिए नई योजनाएं बनाने के लिए समय देता है। साथ ही साथ अपने स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए, ईश्वर भक्ति के लिए भी समय प्रदान करता है। तो इस दिन का इस्तेमाल करिए। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में यह दिन सपोर्ट तो नहीं करता, लेकिन पर्सनल लेवल पर अपने अपने केवल आप, इसमें ये फुल सपोर्ट करता है। पंद्रह तारीख फॉर्चुनेट दिन है। आप एक योजना बनाएं कि पंद्रह तारीख को कुंभ राशि आपको क्या करना है और उसके हिसाब से काम करें। चीज़ें वैसी वैसी मुड़ती चली जाएंगी, वैसे वैसे होता चला जाएगा। ज़रूरत से ज़्यादा अचीव करने की ख्वाहिश, प्लान नहीं, ख्वाहिश कुछ भी नहीं करेगी। एक विश आपके लिए नुकसानदेह होगी क्योंकि आप डिमोरलाइज हो जाएंगे, लेकिन एक प्लान आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। साथ ही साथ जब आप प्लान के अकॉर्डिंग काम करेंगे तो सराउंडिंग चीज़ें आपके फेवर में मुड़ेंगी, तो उन अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा भी उठाना है। दूसरे लोगों को मैनिपुलेट करने और इन्फ्लुएंस करने की पावर इस दिन आपके अंदर रहेगी। पंद्रह तारीख को उसे इस्तेमाल करिए। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्ट मिल रहा है। सोलह तारीख को आप थोड़ा सा अपने अंदर एक निराशा महसूस कर सकते हैं, लेकिन ये सिर्फ एक स्टेट ऑफ माइंड है। आपके जीवन में कोई निराशा नहीं है, आपके जीवन पथ पर कोई बाधा नहीं है। अगर इस निगेटिव स्टेट ऑफ माइंड के साथ आप कंटिन्यू कर जाते हैं तो गड़बड़ हो जाएगी। यहाँ ध्यान रखना है कि दूसरों पर बिलीव नहीं करना है, सिर्फ अपने ऊपर बिलीव करिए और अपने सारे काम खुद करने का प्रयास करिए। सारी चीज़ें आपके फेवर में मुड़ती चली जाएंगी। एक बार ठानिए, एक बार कोशिश करिए, एक बार आगे बढ़िए, चीज़ें वैसी घूम जाएंगी। रिलेशन और एजुकेशन के लिए ये दिन फिफ्टी परसेंट तक सपोर्ट कर रहा है, लेकिन सोशल इमेज के मामले में ये डिपेंड करेगा आपकी एक्टिविटीज़ पर। सत्रह तारीख एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट करता है जो ट्रायंगल मामलों में आपको परेशानी में डाले। ट्रायंगल लव रिलेशन प्रॉब्लम करेंगे, ट्रायंगल बिजनेस रिलेशन भी प्रॉब्लम करेंगे, ट्रायंगल कुछ भी है वो आपको प्रॉब्लम करेगा ही करेगा। इस पूरे मामले में दिन को चुपचाप निकलने दें। इस दिन को निकलने देने में ही आपकी भलाई है और अपने आप को कहीं भी किसी भी मामले में जस्टिफिकेशन में नहीं डालना है। रिलेशन के मामले में अगर चीज़ें थोड़ी कॉम्प्लेक्स होती हैं तो पहला तो ये ध्यान रखें कि अगर आपका थर्ड पार्टी रिलेशन खुद आपने बनाया है तो इस दिन उस रिलेशन से दूर रहें, फ़ोन शोन मिलना जुलना बिल्कुल ना करें।
और अगर आपको लगता है कि आपके पार्टनर का बना है तो इस दिन अपने पार्टनर पर शक ना करें इस दिन के बाद, क्योंकि ये दिन आपके दिमाग में ऐसे निगेटिव थॉट्स को डाल ही देगा, झूठ मूठ में ही सही डाल देगा। तो अगर ऐसे थॉट्स आते हैं और उसका कोई प्रूफ अभी आपके पास नहीं है तो अपने आप को कहें कि किसी और दिन मैं इस बारे में सोचूं या सोचूंगी, और उस दिन कुछ मुझे मिले प्रूफ तब मैं डिसाइड करूं या तब मैं मानूं कि हाँ सचमुच मेरे पार्टनर का कुछ ऐसा बना हुआ है। अदरवाइज कूल हो जाइए। किसी को एडवाइस नहीं देनी, स्पेशली अपने पार्टनर को तो कतई नहीं देनी है, और कहीं भी किसी भी पर्सन को इन्फ्लुएंस करने का प्लान मत करिएगा, सब फेल हो जाएगा। रिलेशन में जानी गए होंगे, चीज़ें कॉम्प्लेक्स बनी हैं। एजुकेशनल मामलों में 30% का सपोर्ट है और सोशल इमेज आपके अपने हाथ में है। 18 तारीख ऐसा दिन होगा जब आप किसी निर्णय पर पहुंचकर उस निर्णय की वजह से, उसके प्रभाव से अपने जीवन को और बेहतर कर ले जाएं। तो यहाँ आपको सिर्फ एक ग्राउंड को देखना है निर्णय लेते समय कि मोरली वो निर्णय सही होना चाहिए, नैतिकता के परिप्रेक्ष्य में निर्णय सही होना चाहिए, डिसीजन सही होना चाहिए। अगर वो अनैतिक निर्णय है तब गड़बड़ है, आने वाले भविष्य में आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। अब इस एक चीज़ के अलावा आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है जो पाने के लिए, हासिल करने के लिए आपको अपने क्राइटेरिया से थोड़ा आगे जाना पड़ जाए, और अगर ऐसा करना पड़ता है तो आपको एक्चुअली करना चाहिए, क्योंकि इससे आपके व्यक्तित्व में निखार, आपकी सोच में परिवर्तन और आपकी अचीवमेंट में बढ़ोतरी होनी स्वाभाविक है। रिलेशन और एजुकेशन के लिए दिन बहुत अच्छा है, लेकिन सोशल इमेज वाले मामले पर ये आपके एक्टिविटीज़ के ऊपर डिपेंड करेगा। तो कुंभ राशि, ये था आपके लिए राशिफल 12 से 18 सितंबर तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलूंगा। Bye bye. Hello mean rashi, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। मीन राशि आपके लिए 12 सितंबर का दिन बढ़िया रहेगा। चीज़ें आपके लिए कैजुअली और फॉर्चुनेटली फेवर में रहेंगी, लेकिन आपको थोड़ा ध्यान देना है कि लोग आपका फ़ायदा ना उठा सकें। बस एक ध्यान दीजिए कि कोई आपका फ़ायदा ना उठा सके और इस चीज़ में रेजिस्ट करना है। बाकी कोई प्रॉब्लम इस दिन में नहीं है। हर तरह तरफ से, हर तरीके से, यानी कि रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, ये दिन आपको सपोर्ट कर रहा है। तेरह तारीख भी आपको सपोर्ट करता है, लेकिन डिफरेंट एंगल पर, एक नेगेटिव एंगल पर ये आपको सपोर्ट करता है। मतलब अगर आप सेल्फिश होते हैं तो आपके लिए दिन बहुत अच्छा है। अगर आप दूसरों का भला करने की कोशिश करते हैं तो दिन बहुत बुरा है। अगर आप किसी को नुकसान पहुंचाने के इंटेंशन नहीं रखते हैं तो दिन बहुत अच्छा है। अगर आप इंटेंशनली किसी को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं तो दिन बहुत बुरा है। इस दिन आप अपने आप पर जितना फोकस करके चलेंगे, अपनी चीज़ों को सेल्फ मैनेजमेंट में जितना डालेंगे, ये दिन उतना आपके लिए फेवर करता चला जाएगा, बढ़िया होता चला जाएगा। इन सब चीज़ों के बावजूद रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज के मामले में दिन सपोर्ट नहीं कर रहा।
चौदह तारीख को ईश्वर की कृपा और अनुकंपा आप पर बनी रहेगी। आप अपने आप में भी काफ़ी ग्रेसियसनेस फील कर सकते हैं या शो आउट कर सकते हैं। कुछ गंभीर साहित्यों का अध्ययन करने की दिशा में आप आगे बढ़ सकते हैं या कुछ आ, जिसको कहते हैं ना धार्मिक पुस्तकें पढ़ने का मन हो सकता है, तो वो सब करिए। इस दिन डिसीज़न अच्छे ले पाएंगे, प्रभाव और ऑरा आपका बहुत बढ़िया रहेगा। तो कुल मिलाकर ये दिन अच्छा और आपके फेवर में है। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पे ये दिन सपोर्ट करता है और आपकी इमेज में और ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगी। लेकिन पंद्रह तारीख ऐसा दिन है जब आपको किसी तरह के बहस में नहीं जाना है और झगड़े से तो बिल्कुल बच लेना है। लेकिन अगर लाइफ स्ट्रगल मिल जाता है, कोई काम कर रहे हैं और उसमें स्ट्रगल आ जाता है, तो तुरंत जान जाइएगा कि सफलता सुनिश्चित है, क्योंकि स्ट्रगल के पार आपकी सफलता ही खड़ी है और उस स्ट्रगल के फ्रेज को पार करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है, शॉर्टकट नहीं है। तो शॉर्टकट मत खोजिए, स्ट्रगल में इन्वॉल्व होइए और आगे बढ़ जाइए। लेकिन जब स्ट्रगल हैं और चल रहे हैं तो अपने दिमाग और अपने विवेक से काम करिए। दूसरों का इन्फ्लुएंशन, दूसरों का आइडिया आपके काम नहीं आने वाला। आपको खुद जानबूझकर पैनिक सिचुएशन क्रिएट करने से बचना है, खुद बहस नहीं शुरू करनी है और खुद झगड़े को शुरू ना करके उससे अपने आप को और दूसरों को बचाना है। रिलेशन के मामले में ये दिन अच्छा नहीं है। सोशल इमेज के मामले में ये दिन आपको आपकी एक्टिविटीज़ के बेसिस पे सपोर्ट करेगा, अदरवाइज़ नहीं। और एजुकेशनल मामलों में 50% सपोर्ट करता है। 16 तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जब आपको उधार लेन देन से बचना है। क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कम से कम करें या ना करें तो बहुत अच्छा है। दूसरे लोगों की मदद करने के लिए दिन सही है, आप कर सकते हैं, लेकिन दूसरे ऐसे लोग जिनके बारे में आपको क्लियर कट पता है कि भाई ये मदद नहीं ले रहे हैं, ये मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं, तो वहाँ बेवकूफ़ नहीं बनना है, वहाँ उसकी मदद नहीं करनी है, ठीक है। इस दिन अपनी मेंटेलिटी पर, अपने मेंटल स्टेटस पर ज़्यादा फोकस रखना है कि आप किस चीज़ को किस नज़रिए और किस एंगल से देखते या सोचते हैं, और वो किसी को बताना नहीं है। आपके अपने सोचे गए एंगल ज़्यादातर मामलों में सही साबित होंगे। किसी के बारे में आपने जो फील किया ना वो ज़्यादातर सही होगा 16 तारीख को, तो उस चीज़ को अपने तक रखना है और बेसिस ऑफ that आपको डिसीजन ले लेना है। एजुकेशन, सोशल इमेज दोनों मामलों पर यह दिन 60% सपोर्ट करता है, लेकिन रिलेशन में पूरा सपोर्ट कर रहा है। 17 तारीख आपके जीवन में एक ऐसा दिन होगा जो शेयरिंग केयरिंग का आ, माहौल बनाकर रखेगा। आप लोगों की परवाह करेंगे, लोग आपकी भी करेंगे, वैसे मोस्टली आप करेंगे ज़्यादा। चीज़ें आपके लिए अच्छी हैं, फॉर्चुनेट हैं। आपके दोस्त और आपकी फैमिली के साथ आपका रिलेशन और समय बढ़िया बीतेगा।
लेकिन कुछ पुरानी घटनाएं आप, आपको याद आ सकती हैं और अगर वो याद आई और उसका आपने कंपैरिजन कर लिया वर्तमान से तो तनाव आ जाएगा। तो ये एक तनाव के अलावा बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं दिखती। अच्छा, दूसरी एक और चीज़ है, अगर किसी नए काम को शुरू करना चाहते हैं तो 17 तारीख को 60% पॉजिटिविटी और 40% निगेटिविटी आपके दिमाग में आएगी। पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ जाइए, 60% बहुत होता है। और जो 40% है उसके बारे में मेंटेलिटी बनाइए कि इसको भी हम पॉजिटिव कर लेंगे और वो हो जाएगा। 18 तारीख आपके जीवन में संघर्षों से सफलता लेकर के आएगा, लेकिन ये जो संघर्ष हैं ये अनायास आ जाएंगे, आपको बुलाना नहीं पड़ेगा, आपको जानबूझ के इन्वॉल्व नहीं होना पड़ेगा। तो जो संघर्ष अनायास आए उसमें बनिए, रहिए और सफलता प्राप्त करिए। अच्छा, दूसरी चीज़, जहां आपको पता है कि इस मामले में थोड़ा स्ट्रगल करके सक्सीड हो सकते हैं, लेकिन इग्नोर करके इस स्ट्रगल से बाहर निकल सकते हैं, तो वहाँ ये भी जानते रहिए कि फिर सफलता नहीं मिलेगी। सफलता स्ट्रगल के बीच से ही आ रही है। आपको खुद किसी के बारे में, उसके कैरेक्टर, पर्सनालिटी के बारे में जजमेंटल नहीं होना है, ध्यान रखिए। और अगर किसी के बारे में आप कुछ सीक्रेट या नॉन सीक्रेट जानते हैं और जो उसकी पर्सनालिटी को जज करता है, तो ये किसी तीसरे को नहीं बताना है, क्योंकि वो आपकी इमेज ख़राब कर देगा। रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, तीनों मामलों पर 18 तारीख सपोर्ट नहीं कर रहा। तो मीन राशि, चूंकि आप राशि चक्र की आखिरी राशि हैं, तो आपके साथ ये राशिफल यहीं पर समाप्त होता है। आज का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.